नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं surendermohanpathak ji द्वारा लिखा गया सुनील सीरीज का एक और मजेदार उपन्यास HOTEL MAIN KHOON। ढलती हुई रात के साथ होटल ज्यूल बॉक्स की रंगीनियां भी बढ़ती जा रही थी। होटल का ऑर्केस्ट्रा वातावरण में पाश्चात्य संगीत की उत्तेजक धुनें प्रवाहित कर रहा था। जवान जोड़े एक दूसरे की बाहों में बाहें फंसाए संगीत की लय पर थिरक रहे थे। जो लोग नृत्य में रुचि नहीं रखते थे वे डांस हॉल के चारों ओर लगी मेजों पर बैठे अपने प्रिय पेय पदार्थों की चुस्कियां ले रहे थे। ऐसे लोगों में से सुनील भी एक था। वह एक अंधेरे में कोने में बियर का लंबा गिलास अपने सामने रखे बैठा हुआ था और होटल के कर्मचारियों की गतिविधि को परखने की चेष्टा कर रहा था। सुनील को विश्वस्त सूत्रों से मालूम हुआ था कि ज्यूल बॉक्स का मालिक माइक गुप्त रूप से एक जुआ घर का संचालन कर रहा था और उसे जुआ घर के विषय में बहुत कुछ ज्यूल बॉक्स का मालिक होने की संभावना थी। नगर के बहुत ऊंची श्रेणी के लोग भी माइक के जुआ घर में जुआ खेलने आते थे, लेकिन यह आज तक किसी को भी मालूम नहीं हो सका था कि जुआ घर वास्तव में है कहाँ। यहाँ तक कि उन लोगों को भी उसकी स्थिति का ज्ञान न था जो कई बार वहां जुआ खेल चुके थे। यही कारण था कि यह जानते हुए भी कि माइक जुआ खिलवाता है, पुलिस उसका कुछ बिगाड़ नहीं पा रही थी। कई बार ज्वेल बॉक्स की तलाशी ली गई थी, लेकिन वहां ऐसा कुछ भी नहीं मिला था जिससे यह सिद्ध हो सके कि ज्वेल बॉक्स का कोई भाग जुआ घर के रूप में प्रयुक्त होता है। पुलिस सुप्रिंटेंडेंट राम सिंह का अनुमान था कि ज्वेल बॉक्स कोई गुप्त तहखाना है जहां किसी जुआरी को तभी ले जाया जाता है जब माइक या उसका कोई विश्वसनीय आदमी जुआरी को पूरी तरह परख लेता है, क्योंकि राम सिंह कई बार अपने डिपार्टमेंट के आदमियों को जुआ खेलने की नीयत से वहां भेज चुका था, लेकिन एक भी आदमी जुआ घर तक ले जाया नहीं गया था। हर बार उन्हें यही कहा गया था कि ज्यूल बॉक्स ऊंचे लोगों का ऊंचा होटल है जहां जुए जैसे किसी काम को प्रोत्साहन देकर वे अपना स्तर नहीं गिराना चाहते। हेलो, एक मधुर स्त्री का स्वर सुनकर सुनील चौंक पड़ा। उसने एक भरपूर दृष्टि अपने सामने खड़ी उस युवती पर डाली जो विदेशी वेशभूषा में थी और मरकरी लाइट के जगमगाते हुए प्रकाश में अनित सुंदरी लग रही थी। हेलो, सुनील स्थिर स्वर में बोला। मेरा नाम मोना है। युवती धीरे धीरे कूल्हे थिरकाती हुई बोली, आप मेरे साथ डांस करना पसंद करेंगे? यह उल्टी बात क्यों? क्या मतलब? मतलब यह है कि डांस के लिए तो पुरुष स्त्रियों से प्रार्थना करते हैं, जबकि आप। ओ, नेवर माइंड that, Mona हंसकर उसकी बात काटती हुई बोली। दरअसल मिस्टर, क्या नाम है आपका?
सुनील, हाँ तो मिस्टर सुनील, दरअसल मैं ज्यूल बॉक्स की होस्टेस हूँ। मेरी नियुक्ति ही इस काम के लिए हुई है कि मैं उन लोगों का मनोरंजन करूँ जो अपनी पार्टनर नहीं लाते हैं। आपकी शाम को रंगीन बनाने के लिए मेरी सेवाएं प्रस्तुत हैं। किस हद तक? सुनील में अर्थपूर्ण स्वर में पूछा। किसी भी हद तक, मोना बेफिक्री से बोली। सुनील कुछ क्षण तक सोचता रहा और फिर धीरे से बोला, लेकिन मेरा मनोरंजन महिलाओं से नहीं होता है। तो फिर कैसे होता है? मोना असमंजसपूर्ण दृष्टि से उसे देखती हुई बोली, ऐसे। और उसने अपने दोनों हाथों से ऐसा एक्शन किया जैसे ताश के पत्ते फेंट रहा हो। मोना कितनी ही देर नजरों से सुनील को तोलने की चेष्टा करती रही और फिर बोली, कितना ऊंचा खेलते हो? तुम्हारे पास कितने ऊंचे खेलने का इंतजाम है? मोना फिर चुप हो गई। चलो, क्षण भर बाद वह निर्णय सा करती हुई बोली, कहाँ? मनोरंजन के लिए। सुनील का दिल धड़कने लगा। आज उसे ज्यूल बॉक्स में आना सार्थक होता मालूम हो रहा था। वह जुआ घर का पता पाले तो एक बार फिर ब्लास्ट सारे प्रतिद्वंदी अखबारों से बाजी मार ले जाएगा, विशेष रूप से क्रॉनिकल, जिसके अपने रिपोर्टर भी इसी लाइन पर काम कर रहे थे। सुनील उठ खड़ा हुआ। मोना उसका मार्ग निर्देशन करती हुई मुख्य द्वार की ओर बढ़ चली। उसी समय हॉल में जैसे भूचाल सा आ गया। जूल बॉक्स का मुख्य द्वार भड़ाक से खुला और हॉल में बदहवास सा एक युवक प्रविष्ट हुआ। उसके बाल बिखरे हुए थे और रक्त की आड़ी तिरछी धाराएं पपड़ियों के रूप में चेहरे पर जमी हुई थी, जिस कारण उसका चेहरा विभत्स हो उठा था। उसके कपड़े धूल से अटे हुए थे और पांव यूं लड़खड़ा रहे थे जैसे वह बेहद पिए हुए हो। स्टीवर्ट ने आगे बढ़कर उसे रोकना चाहा। युवक के दाएं हाथ का घूंसा बिजली की तेजी से स्टीवर्ट के जबड़े पर पड़ा और वह एक लंबी हाई के साथ एक मेज पर उलट गया। उस मेज के आसपास बैठी हुई महिलाएं दहशत की चीखें मार मार कर हॉल के एक कोने की ओर भागी। मोना का चेहरा एकाएक पीला पड़ गया और वह सुनील का हाथ छुड़ाकर होटल के भीतरी भाग की ओर लपकी और अगले ही क्षण सुनील की दृष्टि से ओझल हो गई। ऑर्केस्ट्रा बजना बंद हो गया था। माइक कहाँ है? युवक हॉल के बीच में आकर दहाड़ा। किसी ने कोई उत्तर नहीं दिया। लोग धीरे धीरे होटल के बाहर की ओर खिसक रहे थे। प्रत्यक्ष था कि वे लोग किसी घपले में नहीं फंसना चाहते थे। युवक ने एक वेटर के गिरेबान को पकड़ लिया और उसे बुरी तरह झंझोड़ता हुआ बोला, माइक कहाँ है? वेटर की घिग्गी बन गई थी। उस हरामजादे को बुलाओ और उसे कहो कि अगर मुझे अभी सात हजार रुपये न लौटाए गए तो मैं उसके जुआ घर का राज खोल दूंगा। और उसने एक झटके से वेटर को परे धकेल दिया।
सुनील के कान खड़े हो गए। वह लपक कर उस युवक के सामने आया और बोला, आपको मालूम है माइक का जुआ घर कहाँ है? हाँ मालूम है, वह झूमता हुआ बोला। मुझे साला आज ही मालूम हुआ है। कैसे मालूम हुआ आपको? सुनील ने उतावले स्वर में पूछा। मुझे यहाँ से मोना नाम की एक होस्टेस ले गई थी। मैं वहाँ सात हजार रुपये जीता था। मैं नशे में था। वापसी में मोना ने या उसकी कार के ड्राइवर ने मेरी जेब से रुपया निकालकर मुझे कार से बाहर धकेल दिया। लेकिन तुम साले यह पूछने वाले कौन हो? मुझे माइक के बारे में बताओ। माइक कहाँ है? माइक। लेकिन माइक का जुआघर है कहाँ? सुनील ने उसे झिंझोड़ते हुए पूछा। हट! युवक सुनील को धकेलते हुए चिल्लाया, माइक को लाओ, नहीं तो इस होटल में आग लगा दूंगा, जूल बॉक्स का डिब्बा बना दूंगा। माइक, माइक! युवक फिर बहक गया। सुनील परेशान सा खड़ा उससे मतलब की बात कहलवाने की तरकीब सोच रहा था। उसी समय कोई बोल पड़ा, माइक आ रहा है। माइक का नाम सुनकर युवक भी तनकर खड़ा हो गया और चिल्लाया, कहाँ है वह उल्लू का पट्ठा? सुनील ने देखा माइक एक लंबा किंतु पतले शरीर का क्रिश्चियन था। वह एक बहुमूल्य सूट पहने हुआ था। उसका चेहरा क्रोध से भभक रहा था। शायद पूरी घटना की सूचना उसे मिल चुकी थी। वह युवक के सामने आकर खड़ा हो गया। तुम माइक हो? युवक ने झुककर पूछा। उत्तर में माइक के बाएं हाथ का घूसा युवक के पेट से टकराया। युवक के मुंह से एक कराह निकली और वह दर्द से बिलबिलाकर दोहरा हो गया। माइक के दाएं हाथ का घूसा बिजली की तरह उसकी खोपड़ी पर पड़ा। युवक फर्श पर माइक के कदमों में लुढ़क गया। वह कई क्षण निश्चेत पड़ा रहा। माइक ने यूं हाथ झाड़े जैसे मच्छर मारकर हटा हो और फिर ऑर्केस्ट्रा की दिशा में घूमकर चिल्लाया, संगीत शुरू करो। सुनील सकते की हालत में एक खंबे के पास खड़ा था। माइक ने एक बार निश्चेत पड़े युवक के शरीर को देखा और फिर उसने अपने बूट की ठोकर युवक की पसलियों में मारी। यही माइक धोखा खा गया। मार पड़ने के कारण युवक का काफी नशा हिरन हो चुका था। उसने माइक की टांग पकड़ ली। उसने टांग को एक बार पूरी शक्ति से गोलाई में घुमाया और जोर का झटका देकर छोड़ दिया। माइक मुंह के बल हॉल के चिकने फर्श पर गिरा। युवक खड़ा हो गया और माइक के उठने की प्रतीक्षा करने लगा। दो तीन वेटर युवक की ओर झपटे। ठहरो, माइक उठता हुआ गरजा, इस चूहे को कोई हाथ नहीं लगाएगा। माइक घूंसा तान कर युवक की ओर लपका, लेकिन युवक सतर्क था। उसने झुकाई देकर माइक के कंधे को अपने बाएं हाथ से पकड़ा और दाएं हाथ का एक भरपूर घूंसा उसकी नाक पर जड़ दिया। अपना वजन न संभाल सकने के कारण माइक बार काउंटर से टकराया और कई बोतलें उलट गई। उसके गले से निकली हाथ कांच की झंझनाहट से खो गई।
बरखुरदार, युवक उसकी ओर फिर बढ़ता हुआ बोला, तुम्हारी हड्डियों का सूरमा तो मैं बनाऊंगा ही, साथ ही तुम्हारे जुआ घर का भी फंडा फोड़ूंगा और उस मोना सोना से सात हजार रुपये भी वसूल करूंगा। युवक ने माइक को उसके कोट के कॉलर से पकड़कर उठाया और उसके बाद तो उसने माइक को धुन कर रख दिया। माइक फर्श पर औंधा गिरा। युवक फिर उसकी ओर बढ़ा। माइक बड़े कष्ट से पलटा और उसका दायां हाथ कोट की जेब में सरक गया। युवक एक विजेता की तरह उसकी ओर बढ़ रहा था। उसी समय माइक के हाथ में एक रिवॉल्वर चमक उठी। नहीं, नहीं, सुनील चिल्लाया। रिवॉल्वर ने एक बार आग उगली। युवक ठिठक कर खड़ा हो गया। क्षण भर के लिए उसके चेहरे पर आतंक, पीड़ा और भय के भाव परिलक्षित हुए और फिर वह त्योराकर फर्श पर गिर पड़ा। उसके माथे में एक सुराख दिखाई देने लगा था जिसमें से धुआं निकल रहा था। हॉल में मौत का सन्नाटा छाया हुआ था। माइक उठकर खड़ा हो गया। कुत्ता बड़बड़ाया और उसने दो और गोलियां उस युवक की छाती में धंसा दी। सुनील काउंटर पर रखे टेलीफोन की ओर लपका। उसने काउंटर पर खड़े क्लर्क को परे धकेला और रिसीवर उठाकर तेजी से पुलिस के नंबर डायल करने लगा। हेलो, हेलो, पुलिस। दूसरी ओर से उत्तर मिलते ही वह चिल्लाया, हेलो, मैं ज्यूल बॉक्स से बोल रहा हूँ, यहाँ एक हत्या। अगले शब्द उसके मुंह में ही रह गए। कोई भारी चीज उसके सिर से टकराई। उसकी आंखों के सामने लाल पीले सितारे नाच उठे और वह लहराकर फर्श पर ढेर हो गया। पुलिस के दो सिपाही उसे झिंझोड़ रहे थे। सुनील ने एक बार जोर से आंखें मिचमिचाई और फिर आंखें फाड़ फाड़ कर अपने चारों ओर देखने लगा। वह एक सुनसान सड़क पर था। उससे लगभग पांच फुट दूर उसकी मोटरसाइकिल उल्टी पड़ी थी। उसके मुंह का स्वाद बिगड़ा हुआ था, जैसे कोई कसैली चीज खाली हो। तनिक होश आने के बाद जूल बॉक्स की घटना उसके नेत्रों के सामने घूम उठी। उसका हाथ मशीन की तरह अपने सिर के पिछले भाग पर पहुंच गया। खोपड़ी बुरी तरह फूली हुई थी और उसमें से खून अब भी रिस रहा था। वह स्थिति को समझने में असफल सिद्ध हो रहा था। मैं यहाँ कैसे आ गया? सुनील बड़बड़ाया। रात के बारह बजे शराब पीकर मोटरसाइकिल दौड़ाते फिरोगे तो और कहाँ पहुंचोगे बाबूजी? एक पुलिस वाला व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। यह तो शुक्र करो कि मोटरसाइकिल खंबे से टकरा जाने के बाद भी आप जिंदा हो, वरना कब के ऊपर पहुंच चुके होते। बाबूजी, अगर संभाली नहीं जाती तो इतनी पीते क्यों हो? दूसरा सिपाही बोला। मैंने शराब पी है? सुनील ने धीरे से पूछा। अच्छा, तुम्हें नहीं मालूम? पहला सिपाही बोला।
बड़े भाई पता नहीं कितने गैलन विस्की पी गए हो, मुंह से भभूके छूट रहे हैं, दूसरा बोला। सुनील की समझ में अब आया कि उसका मुंह कसेला क्यों हो रहा था। लेकिन संतरी साहब, मैंने तो सिर्फ एक मग बियर पी थी, सुनील बोला। तुम्हारा मतलब है कि एक मग बियर से तुम पर एक ऐसा नशा छा जाता है कि तुम मोटरसाइकिल को बिजली के खंभे में दे मारते हो? मैंने मोटरसाइकिल खंभे में नहीं मारी, सुनील ने प्रतिवाद किया। तो फिर खंभा मोटरसाइकिल से टकराया होगा। लेकिन संतरी साहब, शोर मचाने की जरूरत नहीं है, सिपाही कड़े स्वर में बोला। अभी पुलिस की जीप यहाँ आ रही है, सफाई पुलिस स्टेशन पहुंच कर देना। सुनील चुप हो गया। उसका मस्तिष्क धीरे धीरे सक्रिय हो रहा था। लगभग पांच मिनट बाद पुलिस की गाड़ी आई और सुनील को उसमें सवार करा दिया गया। पुलिस स्टेशन पहुंचने तक सुनील स्वयं को पूरी तरह संतुलित कर चुका था। यह सुनील का दुर्भाग्य ही था कि उस समय पुलिस स्टेशन पर इंस्पेक्टर प्रभुदयाल की ड्यूटी थी। अच्छा तो यह आप हैं, प्रभुदयाल व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। सुनील ने स्वयं को एक कुर्सी पर ढेर कर दिया और फिर शांति से बोला, आपको क्या दिखाई दे रहा है? जानते हो, शराब पीकर मोटरसाइकिल चलाने के अपराध में तुम बंद किए जा सकते हो। अभी तो नशे में बहक कर तुमने मोटरसाइकिल खंबे में दे मारी है और अपने ही हाथ पांव तोड़वाए हैं, जबकि संभावना इस बात की थी कि तुम चार पांच राहगीरों को कुचल देते। सुनील चुप रहा। तुम एक जिम्मेदार नागरिक हो। प्रभु दयाल को तो जैसे सुनील को फटकारने का वांछित अवसर मिल गया था। इस शहर में तुम्हें अच्छा खासा सम्मान प्राप्त है। तुम ब्लास्ट जैसे जिम्मेदार अखबार का प्रतिनिधित्व करते हो। क्या तुम्हारा यह कृत्य तुम्हारे स्तर का है? अब अपनी ही हाँके जाओगे या मुझे भी कहने दोगे? सुनील जलकर बोला। अभी कुछ कहना बाकी है क्या? अभी मैंने कहा ही क्या है? तुम्हारी सूरत ही तुम्हारी कहानी कह रही है। मेरी सूरत पर मत जाओ प्यारे भाई, इतिहास गवाह है कि यह पहली बार नहीं है जबकि क्राइम ब्रांच के इंस्पेक्टर प्रभु दयाल ने Sunil Kumar Chakravarti special correspondent Blast की सूरत देखकर धोखा खाया है। मैं मजाक के मूड में नहीं हूं सुनील, प्रभु दयाल उखड़ कर बोला। क्यों खामखा अपने आप को महत्व दे रहे हो? मजाक करने के लिए सारे राजनगर में क्या तुम ही बचे हो? सुनील, प्रभु दयाल चिल्लाया। गरजने की जरूरत नहीं है, सुनील बोला। मैं रिपोर्ट दर्ज कराना चाहता हूँ। कैसी रिपोर्ट? जूल बॉक्स भी मुझ पर घातक हमला कर दिया गया है। सुनील, यह किस्सा चलेगा नहीं। अब मेरी भी बात सुनोगे या अपने ही आगे जाओगे? बको, प्रभु दयाल बोला, जैसे उसे अपनी बात कहने का अवसर देकर वह उस पर भारी एहसान कर रहा हो।
उत्तर में सुनील ने जूल बॉक्स में घटी सारी घटना कह सुनाई। प्रभु, सुनील बोला, यह माइक का ही काम है। उसके आदमियों ने ही मेरा अचेत शरीर होटल में से लाकर तीन मील दूर सुनसान सड़क पर ला पटका था। मेरे मुंह में विस्की डाल दी थी और मोटरसाइकिल खंबे में दे मारी थी ताकि बाद में यही समझा जाए कि मैं शराब के नशे में एक्सीडेंट कर बैठा। तुम्हारे पास इस बात को सिद्ध करने को कोई साधन है कि तुम जूल बॉक्स में घायल हुए हो? प्रभु दयाल ने विचारपूर्ण स्वर से पूछा। जूल बॉक्स में इतने आदमी थे, कईयों ने मुझ पर आक्रमण होता हुआ देखा होगा और फिर माइक ने वहां एक आदमी की हत्या भी तो की है। आखिर तुम उस हत्या को महत्व क्यों नहीं दे रहे हो? देखो सुनील, प्रभु दयाल के स्वर में असाधारण गंभीरता थी। जूल बॉक्स में एक आदमी को गोली लगने का समाचार तो हमें मिला है और मेरे आदमी उस सिलसिले में तहकीकात भी कर रहे हैं, लेकिन उस घटना को जो रंग तुम देने की चेष्टा कर रहे हो वास्तव में वैसा कुछ नहीं हुआ है। क्या मतलब? सुनील हैरान होकर बोला। लगभग चार घंटे पहले माइक ने स्वयं टेलीफोन करके हमें सूचना दी थी कि उसे एक आदमी पर गोली चलानी पड़ी है। किस लिए? पूरी बात मुझे मालूम नहीं, मेरे आदमियों ने अभी रिपोर्ट नहीं भेजी है। बहरहाल जो तुम कह रहे हो वैसा नहीं हुआ है। प्रभु, सुनील उत्तेजित होकर चिल्लाया, यह फ्रॉड है। माइक ने एक आदमी की हत्या की है। की होगी, प्रभु दयाल लापरवाही से बोला। अभी हमारे सामने ऐसा कोई सबूत नहीं आया है जिससे यह सिद्ध हो सके कि माइक हत्यारा है। तुम जो कुछ मैंने कहा है उसे नजर में रखते हुए तहकीकात करोगे तो बहुत कुछ सामने आएगा। तहकीकात हो रही है और तहकीकात कैसे होती है यह हमें तुमसे नहीं सीखना है। सुनील का चेहरा क्रोध से लाल हो उठा। वह चिल्लाया, तुम तुम नाउ। प्रभुदयाल बोला, shut up and get out. अगली बार फिर कभी शराब के नशे में गाड़ी चलाते हुए पकड़े गए तो महीना भर तो मजिस्ट्रेट के सामने भी पेश नहीं होने दूंगा। लॉकअप में ही सड़कर रह जाओगे। प्रभु, मैं कहता हूं। तुम कुछ नहीं कहते हो, प्रभु दयाल गरजा। Take the hell out of here. Sunil स्वयं को बेहद अपमानित अनुभव करता हुआ पुलिस स्टेशन से बाहर निकल आया। जिस समय सुनील ब्लास्ट के दफ्तर में पहुंचा उस समय एक बजने वाला था। ब्लास्ट का प्रभात संस्करण आउट होने में अभी दो घंटे बाकी थे। उसे देखते ही चपरासी ने सलाम ठोका और फिर आश्चर्यचकित स्वर से बोला, साहब आपके तो चोट लगी मालूम होती है, सारे चेहरे पर खून फैला हुआ है। हाँ हाँ, शोर मत मचाओ, सुनील भन्नाए स्वर में बोला, कहीं से स्प्रिट और रुई लेकर आओ। बहुत अच्छा साहब। सुनील अपने केबिन में धंस गया। वहां उसका एक सहयोगी जगत बैठा था। उसने एक नजर सुनील को देखा और फिर स्वयं को अपने सामने पड़े कागजों में उलझाता हुआ बोला, बड़े अच्छे मौके पर आए यार। क्यों? सुनील ने स्वयं को एक कुर्सी पर ढेर करते हुए पूछा। जगत ने एक लंबा सा कागज सुनील के सामने फेंक दिया।
जरा यह प्रूफ पढ़ दो आप, वह बोला। लोकल न्यूज़ की आखिरी न्यूज़ है यह। सुनील ने बिना प्रतिवाद किए कागज उठाया और उसे लापरवाही से पढ़ना आरंभ कर दिया। पहली चार पांच लाइनें पढ़ने के बाद ही वह कुर्सी पर तन कर बैठ गया। उसके चेहरे पर आश्चर्य के भाव परिलक्षित होने लगे। जगत ने सुनील की इस प्रतिक्रिया को नोट नहीं किया था। सुनील ने कागज शुरू से पढ़ना आरंभ कर दिया। लिखा था, होटल ज्यूल बॉक्स में दिन दहाड़े डाका डालने का प्रयत्न असफल। होटल के मालिक माइक का साहसपूर्ण कृत्य। होटल ज्यूल बॉक्स में मनोरंजनार्थ आए हुए लोगों में उस समय सनसनी फैल गई जब एक युवक होटल में प्रविष्ट हुआ और फिर अपने दाएं हाथ में थामे ऑटोमेटिक रिवॉल्वर से हवा में फायर करता हुआ चिल्लाया, कोई अपनी जगह से हिले नहीं वरना भून कर रख दूंगा। सब लोग सख्ते की हालत में अपने अपने स्थान पर जड़वत हो गए। ऑर्केस्ट्रा बजना बंद हो गया और उस भयानक सन्नाटे के बीच वह युवक हाथ में रिवॉल्वर थामे होटल के कैश काउंटर की ओर बढ़ा। काउंटर पर पहुंचकर उसने रिवॉल्वर कैशियर की छाती पर रख दी और अपने बाएं हाथ में पकड़ा एक चमड़े का बैग उसके सामने पटकता हुआ बोला, कैश का सारा रुपया इसमें डाल दो। कैशियर ने कांपते हाथों से बैग को नोटों से भर दिया। युवक ने बैग बंद किया और उसे लेकर रिवॉल्वर थामे बाहर की ओर चल दिया। ग्राहकों या होटल कर्मचारियों में से कोई भी उसे रोकने का साहस न कर सका। युवक रास्ते ठाट से लूट का माल समेट बाहर की ओर बढ़ता चला गया। उसी समय मुख्य द्वार से ज्यूल बॉक्स के मालिक माइक ने प्रवेश किया। उसे देखकर एक वेटर चिल्ला उठा, साहब, यह आदमी कैश लूट कर भाग रहा है। माइक ने यह सुना तो वह युवक का रास्ता रोककर खड़ा हो गया। रास्ते से हटो, युवक रिवॉल्वर उसकी ओर तानते हुए चिल्लाया। लेकिन माइक रास्ता छोड़ने के बजाय युवक की आंखों में आंखें डाले उसकी ओर बढ़ने लगा। युवक ने माइक पर फायर झोंक दिया। सौभाग्य से गोली माइक को नहीं लगी। तभी माइक को ख्याल आया कि उसकी जेब में भी रिवॉल्वर है। उसने बड़ी तटस्थता से जेब से रिवॉल्वर निकाली और इससे पहले कि युवक दूसरा फायर कर सके, माइक के रिवॉल्वर से निकली गोली युवक के माथे में सुराख करती हुई गुजर गई। युवक के हाथ से कैश वाला बैग और रिवॉल्वर निकलकर जमीन पर गिर गए और वह भी लहराकर फर्श पर ढेर हो गया। सबके मुंह से शांति की गहन निश्वास निकल गई। उस लुटेरे युवक से निपटने में माइक ने जिस मानसिक तटस्थता का परिचय दिया है वह प्रशंसनीय है। युवक का इस प्रकार की अनेक घटनाओं से संबंध बताया जाता है। देश के विभिन्न नगरों में वह पहले भी इसी तरीके से बैंकों और होटलों में डाके डाल चुका है। पुलिस युवक की शिनाख्त वगैरह के विषय में काम कर रही है।
देखिए चित्र पृष्ठ सात पर ऊपर। इस न्यूज़ के साथ तस्वीर कौन सी जा रही है? सुनील ने पूछा। जगत ने आठ गुना दस की एक तस्वीर उसकी ओर बढ़ा दी। तस्वीर में खून के तालाब में डूबी हुई युवक की लाश पड़ी थी। उसके दाएँ हाथ के पास एक रिवॉल्वर पड़ी थी और बाएँ से कुछ दूर एक चमड़े का बैग पड़ा था, जिसमें से सौ सौ के नोट बाहर झांक रहे थे। तस्वीर में गौर करने वाली बात यह थी कि युवक के दोनों हाथों पर दस्ताने चढ़े हुए थे, जबकि सुनील ने उसे नंगे हाथ देखा था। सुनील न्यूज़ वाला कागज़ और तस्वीर हाथ में दबाए बाहर की ओर लपका। अबे, यह प्रूफ कहाँ ले जा रहा है? जगत चिल्लाया। इसे अभी मशीन पर जाना है। यह खबर नहीं छपेगी, सुनील केबिन में से निकलता हुआ बोला। सुनील साहब, रुई और स्प्रिट। चपरासी उसे देखकर रुई और स्प्रिट की शीशी सामने करता हुआ बोला। इसे अपने सिर में पलट लो, सुनील बोला और आंधी की तरह ब्लास्ट के चीफ एडिटर मलिक साहब के कमरे में घुस गया। संयोगवश मलिक साहब उस समय ऑफ़िस में मौजूद थे। सुनील ने इतनी ज़ोर से द्वार खोला था कि मलिक साहब का मेज पर पड़े कई कागज़ हवा में उड़ गए। यह क्या बदतमीजी है? वे चिल्लाए। यह बदतमीजी नहीं मलिक साहब, सुनील कागज़ और तस्वीर मलिक साहब के सामने पटकता हुआ बोला। वह खबर है जो ब्लास्ट में नहीं जाएगी। क्यों? मलिक की भविष्य सिकुड़ गई। क्योंकि ब्लास्ट को इस बात का गौरव प्राप्त है कि आज तक फ्रेम की हुई झूठी खबर नहीं छपी। उसमें आज तक प्रमाणित समाचार ही प्रकाशित होते हैं। क्या आप यह चाहते हैं कि ब्लास्ट का यह रिकॉर्ड टूट जाए? मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा। आपने यह समाचार पढ़ा है? सुनील ने पूछा। हाँ हाँ मलिक साहब, उस युवक की सरासर हत्या की गई है। माइक ने क्रोध में अंधा होकर उसे गोली मार दी थी। बाद में परिस्थिति को ऐसा रंग दिया था जिससे यह मालूम हो कि वह डकैती की नीयत से ज्यूल बॉक्स में आया था और दुर्घटनावश माइक के हाथों मारा गया था। ज्यूल बॉक्स में आने वाले लोगों पर माइक का काफ़ी प्रभाव है, इसलिए कोई भी माइक की कहानी को झुटलाएगा नहीं। माइक ही। लेकिन तुम यह सब कैसे जानते हो? मलिक साहब ने बात काटकर पूछा। क्योंकि सारी घटना मेरी आँखों के सामने घटी थी। और सुनील अपने सिर का घाव दिखाता हुआ बोला, माइक की धांधली का यह सर्टिफिकेट मुझे भी मिला है। आखिर हुआ क्या था? सुनील ने एक बार फिर सारी घटना दोहरा दी। मलिक साहब गंभीर हो उठे। अगर वास्तव में ऐसा हुआ है सुनील, वे बोले, तो होटल में उस समय मौजूद आदमियों में से कोई तो सच्ची घटना को सामने लाने का इच्छुक होगा ही। जरूर होगा, सुनील बोला, लेकिन मलिक साहब कोई खुद चलकर तो बयान देने आएगा नहीं, और पुलिस जिस ढीले ढाले ढंग से मामले की तफ्तीश कर रही है उससे तो साफ जाहिर है कि उन्हें माइक की कहानी की सत्यता में जरा भी संदेह नहीं है। मैंने इंस्पेक्टर प्रभु दयाल को यह बात सुनाई थी तो उसने मेरा मजाक उड़ा दिया था।
मलिक साहब कई क्षण चुप रहे। भाई, हमें तो यह समाचार न्यूज एजेंसी से प्राप्त हुआ था, वे बोले, इसलिए हमने उसे ज्यों का त्यों प्रेस में दे दिया था। अब तुम जैसे चाहो इसकी ड्राफ्टिंग कर लो। आपको तो कोई आपत्ति नहीं है ना? आपत्ति कैसी? क्योंकि हमारा अखबार बाकी अखबारों से एकदम उल्टी बात कह रहा होगा, इसलिए हमारा दायित्व बहुत बढ़ जाएगा। दायित्व की चिंता मत करो, मुझे तुम पर भरोसा है सुनील। Thank you Malik साहब। Don't mention. Sunil ने समाचार का प्रूफ और तस्वीर वहीं फाड़कर रद्दी की टोकरी में डाल दी और मलिक साहब के कमरे से बाहर निकल आया। अगले दिन ब्लास्ट के समाचार के सारे नगर में चर्चे थे। सुनील ने सारी घटना को बड़े शानदार ढंग से शब्दों में ढाला था। अंत में उसने पुलिस के रवैये पर करारी चोट की थी। सुबह से ही ब्लास्ट के दफ्तर में उत्सुक लोगों के धड़ाधड़ टेलीफोन आ रहे थे। कोई ब्लास्ट के स्पष्ट भाषण की सराहना करता था तो कोई इसे अखबार को प्रसिद्ध करने का स्टंट कहकर उन्हें समाचार को सत्य सिद्ध करने के लिए प्रमाण प्रस्तुत करने का चैलेंज भी कर देता था। यह तुमने क्या नया शोशा छोड़ दिया? रिसेप्शनिस्ट रेणु जो दिन भर से टेलीफोन कॉल रिसीव करती करती परेशान हो चुकी थी, सुनील को देखकर बोली, सब तुम्हारी ही खातिर हो रहा है मेम साहब। सुनील बेफिक्री से बोला, क्या मतलब? रेणु हैरान होकर बोली, मतलब यह है कि स्त्रियों की खूबसूरती मेकअप की मोहताज होती है। यह जूल बॉक्स में हुई हत्या का स्त्रियों की खूबसूरती से क्या संबंध है? बड़ा गहरा संबंध है। कैसे? देखो, किसी महापुरुष ने कहा है कि आदिकाल से लेकर आज तक औरतों के डिजाइन में तो रत्ती भर भी अंतर नहीं आया है, लेकिन उनके स्टाइल आए दिन बदलते रहते हैं, क्योंकि लिपस्टिकों के रंग और मेकअप के तरीके आए दिन बदलते रहते हैं। मतलब यह हुआ कि औरतों के व्यक्तित्व में उनके ढांचे का उतना महत्व नहीं है जितना कि ऊपर की पॉलिश और। क्या उल्टी सीधी हाँक रहे हो? रेणु उसे टोक कर बोली, इसमें मेरी खातिर कहाँ से आ गई? वही तो बता रहा हूँ। सुनील तनिक भी हतप्रभ हुए बिना बोला, लेकिन ऊपर के पॉलिश में बहुत रुपया खर्च होता है, क्योंकि मेकअप का सामान दिन ब दिन महंगा होता जा रहा है। ठीक है? हाँ, लेकिन सुनो, अगर ब्लास्ट में ऐसी ही खबर छपती रहे जो ब्लास्ट को छोड़कर किसी दूसरे अखबार में दिखाई न दे, तो निश्चय ही ब्लास्ट की सेल बढ़ेगी। ब्लास्ट की सेल बढ़ेगी तो मलिक साहब को लाभ होगा। उन्हें लाभ होगा तो वे अपने कर्मचारियों का वेतन बढ़ाएंगे, फिर तुम्हें भी अधिक वेतन मिलेगा तो तुम्हें अपनी पॉलिश का बढ़िया सामान खरीदने में और सहूलियत हो जाएगी। बढ़िया पॉलिश से तुम और सुंदर लगोगी, जिससे तुम ज़्यादा मोटा मुर्गा फांस सकोगी। बस एक बार कोई मुर्गा फंसना चाहिए, फिर तो सारी जिंदगी चैन से गुजर जाएगी। अब बताओ, यह शोशा छोड़ने से तुम्हें फायदा हुआ या नहीं?
अच्छा, तो मुझे फायदा पहुंचाने की खातिर ही कल तुम अपना सिर तुड़वा आए थे। और क्या, और परमिला की खातिर तो शायद तुम जहर ही खा लो। जहर? सुनील मुंह बिगाड़ कर बोला। क्या बात कर रही हो रेणु, भला वह भी कोई लड़की है, उसकी खातिर जहर तो क्या मिठाई भी नहीं खाई जा सकती। उसकी खातिर कुछ करने का इरादा भी करने से पहले तो अच्छा है कि आदमी चिड़ियाघर में जाकर मगरमच्छ के गले में हाथ डाल दे। कभी यह बात परमिला के सामने कहो ना, रेणु बोली। कह दूंगा, वह मुझे खा। उसी समय पी वी एक्स बोर्ड की पायलट लाइट जल उठी। रेणु एकदम व्यस्त हो उठी। Hello, blast here. कुछ क्षण सुन चुकने के बाद वह माउथ पीस पर हाथ रखकर सुनील से बोली, तुम्हारी कॉल है, कहाँ रिसीव करोगे? कौन है? सुनील एकदम दिलचस्पी प्रकट करता हुआ बोला, पुलिस सुप्रिंटेंडेंट राम सिंह। सुनील का सारा उत्साह ठंडा पड़ गया। जिस ढंग से जूल बॉक्स की हत्या का वर्णन सुनील ने अखबार में किया था, उससे उसे पूरा विश्वास था कि कोई न कोई ऐसा आदमी जो उस रात जूल बॉक्स में रहा हो, स्वयं को घटना की सत्यता को प्रमाणित करने के लिए गवाह के रूप में जरूर प्रस्तुत करेगा। वह सुबह से ही ऐसे किसी आदमी के फोन का इंतजार कर रहा था, लेकिन अभी तक किसी ने भी ब्लास्ट से संपर्क स्थापित नहीं किया था। कॉल मेरे केबिन में डायरेक्ट कर दो, सुनील बोला और तेज कदमों से अपने केबिन की ओर बढ़ गया। Just a moment sir, Renu phone पर कह रही थी। I am putting you to mister Sunil. Cabin में आकर सुनील ने अपना फोन उठाया और मेज के किनारे पर बैठता हुआ बोला, हेलो सुपर साहब। सुनील, दूसरी ओर से आवाज आई, यह ब्लास्ट में क्या लिख मारा है तुमने? तुमने अखबार पढ़ा है? सुनील ने पूछा। हाँ। तो फिर मुझसे क्या पूछ रहे हो? मैं तुमसे इस घटना की प्रामाणिकता के विषय में पूछ रहा हूँ। सुपर साहब, जो कुछ मैंने लिखा है वह उतना ही सच है जितना कि तुम्हारा नाम राम सिंह है। सिद्ध कर सकते हो इसे? क्यों नहीं? देखो सुनील, जो कुछ ब्लास्ट में छपा है वह न केवल माइक की सामाजिक प्रतिष्ठा पर सीधा आक्रमण है, बल्कि पुलिस की योग्यता को भी चैलेंज है। अगर तुम अपने कथन को सिद्ध न कर सके तो दोनों के कोप का भोजन बनोगे। देखा जाएगा, सुनील लापरवाही से बोला। तुम्हारी जानकारी के लिए मैं तुम्हें यह बता देना चाहता हूँ कि आज माइक और इंस्पेक्टर प्रभुदयाल दोनों ही मुझसे मिले थे। माइक ब्लास्ट पर दो लाख रुपए का मानहानि का दावा करने वाला है और इंस्पेक्टर प्रभुदयाल क्योंकि तुम्हारी कहानी से ज्यादा माइक की कहानी पर विश्वास करता है, इसलिए वह माइक को हर प्रकार का सहयोग देने वाला है। प्रभु को जरा सा मौका मिलने की देर है, वह तुम्हें रगड़ कर रख देगा।
आखिर तुम कहना क्या चाहते हो? मैं कहना चाहता हूँ कि मैं तुम्हारा मित्र जरूर हूँ, लेकिन इस मामले में मुझसे किसी प्रकार के सहयोग की आशा मत रखना। किससे सहयोग की आशा न रखूं? अपने मित्र राम सिंह से या पुलिस सुप्रिंटेंडेंट राम सिंह से? दूसरी ओर से कई क्षण कोई आवाज नहीं आई। फिर राम सिंह बोला, पुलिस सुप्रिंटेंडेंट राम सिंह से। तो फिर मेरे मित्र राम सिंह से प्रार्थना है कि वह माइक से एक प्रश्न पूछे। क्या अगर माइक ने उस युवक को अपनी सुरक्षा के लिए ही गोली मारी थी तो फिर उसने तीन गोलियां क्यों चलाई? क्या एक ही गोली उस युवक के आक्रमण से माइक का बचाव नहीं कर सकती थी? राम सिंह चुप रहा। हेलो, सुनील जोर से बोला। सुनील, राम सिंह का स्वर सुनाई दिया। हो सकता है तुम्हारी बात ठीक हो, लेकिन परिस्थिति ऐसी की तैसी परिस्थिति की। मैंने सच कहा है और सच की जीत का मुझे पूरा भरोसा है। खैर, मैंने चेतावनी दे दी तुम्हें कि इस बार तुम बहुत ऊंची छलांग लगा रहे हो। धन्यवाद, सुनील कड़वे स्वर में बोला। दूसरी ओर से कनेक्शन कट गया। सुनील ने टेलीफोन पटका और ब्लास्ट के दफ्तर से बाहर निकल आया। अंधेरा हो चला था। सड़क पर चहल पहल बहुत बढ़ गई थी। सुनील ने आसपास दूर दूर तक नजर दौड़ाई, लेकिन उसे कहीं भी टैक्सी दिखाई नहीं दी। उसकी मोटरसाइकिल अभी भी रिपेयर शॉप में पड़ी थी। सुनील पैदल ही चल पड़ा। उसका मस्तिष्क एक शतरंज के खिलाड़ी की तरह माइक के विरुद्ध अपनी अगली चाल सोच रहा था। एक्सक्यूज मी, किसी ने उसे टोका। सुनील रुक गया। उसने नजर उठाकर टोकने वाले सज्जन को देखा। उसने सुनील का शुक्रिया अदा किया और फिर शिष्ट स्वर से बोला, आपको मालूम है ब्लास्ट का दफ्तर कहाँ है? बस यहाँ से पाँच छह ब्लॉक ही आगे है, सुनील बोला। वैसे मैं भी ब्लास्ट से ही संबंधित हूँ। मुझे खुशी होगी अगर मैं ही आपकी कोई सेवा कर सकूं। वह आदमी क्षण भर हिचकिचाया और फिर बोला, मैंने आज का ब्लास्ट पढ़ा था। फिर फिर यह कि आप लोगों ने जो कुछ लिखा है वह शत प्रतिशत सच है। आप कैसे जानते हैं? क्योंकि मैं भी कल ज्वेल बॉक्स में मौजूद था जब यह घटना घटी थी। माइक ने उस युवक की सरासर हत्या की थी। सुनील उत्साहित हो उठा। ऐसे ही किसी आदमी की उसे तलाश थी। आप सही बात अपने बयान के रूप में हमें ब्लास्ट में छापने की अनुमति दे सकते हैं? सुनील ने पूछा। देखिए, वह आदमी हिचकिचाता हुआ बोला, मैं पब्लिसिटी से बहुत डरता हूँ, इसलिए मैं पुलिस में नहीं गया। हम आपका नाम सामने नहीं लाएंगे। आप मुझे एक लिखित बयान दे दीजिए और हम उसे बिना आपका जिक्र बीच में लाए छाप देंगे। वह आदमी असमंजसपूर्ण मुद्रा बनाए खड़ा रहा।
भाई साहब, सुनील उसे उत्साहित करता हुआ बोला, आप जानते नहीं हैं इस घटना के सही तथ्यों पर प्रकाश डालकर आप समाज का कितना बड़ा उपकार करेंगे। माइक जैसे लोगों का खात्मा होना ही चाहिए। आज जैसे वह युवक मारा गया, कल हम या आप या कोई और भी इसी प्रकार अपनी जान से हाथ धो सकता है। आपके बयान देने से माइक के आदमियों द्वारा निकट भविष्य में होने वाले न जाने कितने अपराध टल सकते हैं। बेहतर, वह आदमी धीरे से बोला, मैं हर प्रकार का सहयोग देने के लिए तैयार हूँ। तो फिर आइए। सुनील उसका हाथ पकड़कर ऑफिस की ओर अग्रसर होता हुआ बोला, ब्लास्ट के दफ्तर में नहीं साहब, वह बोला। क्यों? फिलहाल मैं यह नहीं चाहता कि कोई यह समझे कि मैं स्वयं चलकर बयान देने गया था। मैं यह प्रकट करना चाहता हूँ कि अखबार वालों ने ही मुझे खोज निकाला था। तो फिर किसी रेस्टोरेंट में चले? सुनील ने पूछा। नहीं, आप मेरे साथ आइए। सुनील बिना कोई विरोध किए उसके साथ चल दिया। वह आदमी कुछ क्षण सुनील के साथ साथ घने बाजारों की भीड़ भाड़ में चलता रहा और फिर एक गली में घुस गया। आप कहाँ जा रहे हैं? सुनील ने पूछा। अपने घर, उसने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। सुनील चुप हो गया। वह आदमी संकरी संकरी गलियां तय करने लगा। अभी और कितनी दूर चलना है? सुनील ने पूछा। मैं तो चलते चलते थक गया। बस साहब, वह आदमी मुस्कुराकर बोला, इतने बेरहम थोड़े ही हैं हम। लौटती बार तो हम आपको गली से बाहर तक स्ट्रेचर पर और उसके बाद एम्बुलेंस पर भेजेंगे। क्या मतलब? अभी बताता हूँ, वह आदमी बड़े इत्मीनान से बोला और दूसरे ही क्षण उसके दाएं हाथ का घूंसा सुनील के जबड़े पर पड़ा। सुनील पीछे की ओर लड़खड़ाया और धम से उसकी पीठ दीवार के साथ जा टकराई। आक्रमण ऐसे अप्रत्याशित ढंग से हुआ था कि सुनील को कुछ भी समझने का मौका नहीं मिला। उस आदमी ने आगे बढ़कर उसे कमीज के कॉलर से पकड़ा और एक घूंसा उसके मुंह पर जड़कर उसने कॉलर छोड़ दिया। सुनील एक बार फिर दीवार से टकराया और फिर फरफराकर जमीन पर ढेर हो गया। उस आदमी के बूट की ठोकर उसके पेट पे पड़ी और वह बिल बिलाकर दोहरा हो गया। उसके मुंह से एक लंबी हाय निकली और उसने अपने हाथ पांव गली की ऊबड़ खाबड़ जमीन पर ढीले छोड़ दिए। हद तेरे की, वह आदमी बड़बड़ाया, साहब तो दो ही हाथों में ठंडे हो गए। वह आदमी घुटनों के बल सुनील के शरीर के पास बैठ गया और सुनील की आंखों की पुतलियां देखने लगा। उठो ना रिपोर्टर प्यारे, वह आदमी सुनील के गाल थपथपाता हुआ बोला, इतने दिनों बाद तो माइक ने हाथ सेकने का मौका दिया है और तुम दो ही मिनट में लंबे लेट गए।
उसी समय सुनील के दोनों हाथ बिजली की तरह उस आदमी की गर्दन से लिपट गए। सुनील ने अपने शरीर की सारी शक्ति संचित करके उसकी गर्दन को एक जोर का झटका दिया। उस आदमी का शरीर हवा में एक कलाबाजी खा गया और फिर धड़ाम से जमीन पर आकर गिरा। उसके मुंह से एक चीख निकल गई। उसके चेहरे पर दर्द से अधिक आश्चर्य के भाव परिलक्षित हो रहे थे। शायद उसे सुनील से चोट खा जाने की स्वप्न में भी आशा नहीं थी। वह आदमी लड़खड़ाता हुआ फर्श से उठने लगा। सुनील उसके सीधे होने की प्रतीक्षा करता रहा। उसके सीधे होते ही सुनील ने बाएं हाथ का एक हुक उसके मुंह पर दिया। उसके मुंह में से रक्त की लकीर फूट पड़ी। साथ ही सुनील का दायां हाथ वज्र की तरह उसकी खोपड़ी पर आकर गिरा। उसका शरीर एक लंबी कराह के साथ फिर फर्श पर लहरा गया, लेकिन इस बार सुनील ने उसे जमीन नहीं चूमने दी। उसने रास्ते में ही उस आदमी के शरीर को रोका और उसके पेट में लगातार तीन चार भरपूर घूंसे जड़ दिए। उसका शरीर रेत के बोरे की तरह सुनील की बाहों में झूल गया। मुझे स्ट्रेचर और एम्बुलेंस पर भेज रहे थे बड़े भाई, सुनील विषैले स्वर से बोला। क्यों ना मैं ही तुम्हें सीधा अर्थी पर भेज दूं। सुनील ने दोनों हाथों से उसका सिर पकड़ा और पूरी शक्ति से उसे दीवार के साथ टकरा दिया। इस बार उस आदमी के मुंह से कराह निकली। वह पूरी तरह चेतना खो बैठा। सुनील ने उसके अचेत शरीर को यूं फर्श पर डाल दिया जैसे वह मरे हुए चूहे को ड्रम में डाल रहा हो। वह अपने चेहरे को हाथ से पोंछता हुआ लौटने के लिए घूमा। दो लंबे चौड़े शरीर उसका रास्ता रोके खड़े थे। तुम कहाँ से टपक पड़े हो बड़े भाइयों? सुनील ने आश्चर्य व्यक्त करते हुए पूछा। यह नारायण है, उनमें से एक आदमी बोला। यह कहता था कि वह तुम्हारे लिए अकेला ही काफी है, जबकि मेरा ख्याल था कि तुम्हारी धुनाई हम तीनों के हाथों से सामूहिक रूप से होनी चाहिए। इसको अपने बल प्रदर्शन का मौका देने के लिए ही अभी तक हम दोनों अलग खड़े थे। दूसरा बोला, तो अब क्या इरादे हैं? सुनील ने लापरवाही से पूछा। उसका एक हाथ धीरे धीरे अपनी पैंट की चमड़े की बेल्ट की ओर सरक रहा था, जिसमें एक मोटा सा लोहे का बक्कल लगा हुआ था। इरादा क्या होना है? पहला आदमी बोला। नारायण का अधूरा काम हम पूरा किए देते हैं। और वे दोनों उसकी ओर झपटे। रुको रुको, सुनील चिल्लाकर बोला। वे क्षण भर के लिए रुक गए। भाइयों, वह नाटक सा करता हुआ बोला, धुनाई तो मेरी होनी है, लेकिन मेरे इस सूट ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? अभी परसों नया सिलवाया है। चाहते क्या हो तुम? मैं चाहता यह हूं कि मेरा भुरसुक निकालने से पहले कम से कम मुझे कोट उतारने का मौका तो दे ही दो। अगर तुम लोगों के हाथों से जिंदा बच गया तो कभी फिर पहन लूंगा, और वैसे भी मुझे नॉकआउट करने में तुम्हें भी सहूलियत हो जाएगी, क्योंकि फिर मेरे शरीर पर जरा करारे हाथ पड़ेंगे। दोनों विचित्र दृष्टि से एक दूसरे का मुंह देखने लगे।
यह हमें घिस्सा देने की कोशिश कर रहा है, दूसरा बोला और फिर सुनील की ओर झपट पड़ा। लेकिन सुनील का कोट तब तक उसके शरीर से उतरकर हाथ में आ चुका था। उसने यह कोट फैलाकर झपटते हुए आदमी की ओर फेंक दिया। क्षण भर के लिए कोट से उसका चेहरा पूरी तरह ढक गया। उतनी देर में सुनील की लोहे के बक्कल वाली बेल्ट उसकी पैंट में से निकलकर उसके हाथ में आ चुकी थी। उसने बेल्ट घुमाकर उसका भरपूर प्रहार कोट से ढके हुए चेहरे पर किया। वह आदमी लड़खड़ाकर पीछे हटा और अपने साथी से टकराया। सुनील को संभलने के लिए इतना समय पर्याप्त था। उसने उन दोनों आदमियों को बेल्ट से धुन कर रख दिया। वे दोनों बेल्ट के प्रहार से बचकर सुनील तक पहुंचने की लाख चेष्टा करते थे, लेकिन उस संकरी सी गली में वे बेल्ट के प्रहार से बच नहीं रहे थे। कुछ क्षणों बाद उनमें से एक आदमी धराशायी हो गया। दूसरे ने जब अपने साथी का यह हाल देखा तो वह उल्टे पांव भागा, लेकिन सुनील पर तब तक शैतान सवार हो चुका था। उसने बेल्ट को यूं घुमाया कि वह भागने वाले की टांग में जा लिपटी। उसने बेल्ट को एक जोर का झटका दिया। वह आदमी मुंह के बल जमीन पर गिरा। सुनील ने उसे दोबारा उठने का मौका नहीं दिया। बेल्ट के दो तीन भरपूर हाथों ने ही उस आदमी की भी चेतना लुप्त कर दी। सुनील का हाथ रुक गया। वह बुरी तरह हाँफ रहा था। वह दीवार के साथ पीठ लगाकर कई क्षण अपनी सांसों को व्यवस्थित करने की चेष्टा करता रहा। उसका जबड़ा बुरी तरह दुख रहा था। नारायण के दो घूंसे वाकई बड़े जोर के पड़े थे। फिर उसने अपनी बेल्ट को पैंट पर कसा, पहले आदमी के नीचे से अपना कोट निकाला और उसे पहनता हुआ गली के बाहर की ओर चल दिया। गली बाहर आकर जिस बाजार से मिलती थी उसके एक ओर कॉरपोरेशन का बोर्ड लगा हुआ था जिस पर लिखा था मेहता रोड। सुनील को मेहता रोड के एक कोने में एक पब्लिक टेलीफोन बूथ दिखाई दिया। सुनील ने बूथ में घुसकर डायरेक्टरी में होटल ज्यूल बॉक्स का नंबर देखा और फिर नंबर डायल कर दिया। होटल ज्यूल बॉक्स प्लीज। दूसरी ओर से ऑपरेटर का स्वर सुनाई दिया। मिस्टर माइक there? Sunil ने पूछा। Just hold on. Sunil receiver कान से लगाए खड़ा रहा। Hello, Mike speaking. कई क्षण बाद माइक का स्वर सुनाई दिया। माइक, वह कर्कश स्वर में बोला, मेहता रोड की एक गली में तुम्हारे तीन आदमी, जिनमें से एक का नाम नारायण है, अधमरी हालत में पड़े हैं, उन्हें वहां से उठवा लेना। कौन हो तुम? माइक का हड़बड़ाया स्वर सुनाई दिया। सरदार। सरदार कौन? पूरा नाम बताओ। सरदार वल्लभ भाई पटेल। और सुनील ने रिसीवर हुक पर पटक दिया और बूथ से बाहर निकल आया। मेहता रोड पर उसे एक टैक्सी मिल गई। उसने ड्राइवर को बैंक स्ट्रीट स्थित अपने फ्लैट का पता बताया और पिछली सीट पर अपना शरीर ढीला छोड़ दिया।
सुनील की आंख खुल गई। कोई लगातार उसके फ्लैट की घंटी बजाए जा रहा था। सुनील ने घड़ी देखी। सूर्योदय में अभी भी कम से कम डेढ़ घंटा बाकी था। इतने सवेरे कौन हो सकता है? सुनील सोचता हुआ बिस्तर से निकला और अपनी नींद से भरी आंखों को झपकाता हुआ मुख्य द्वार की ओर बढ़ गया। केवल प्रमिला ही कभी-कभी इतनी सवेरे आया करती थी, लेकिन वह तो घंटी कभी भी नहीं बजाती थी। घंटी अभी भी बज रही थी। खोलता हूँ, सुनील ऊंचे स्वर में बोला। घंटी बजनी बंद हो गई। सुनील नींद की मदहोशी में द्वार खोलने वाला ही था कि रात की लड़ाई चलचित्र की तरह उसकी आंखों के सामने घूम गई। द्वार में आंख की सीध में लगभग आधे इंच व्यास का एक छिद्र था, जिसमें एक ऐसा शीशा लगा हुआ था जिसमें से भीतर से बाहर तो देखा जा सकता था, लेकिन बाहर से भीतर देखना संभव नहीं था। सुनील ने उस छिद्र पर अपनी आंख लगा दी। वे चार थे, उनमें से तीन वही थे जिनसे पिछली रात सुनील की मेहता रोड की गली में लड़ाई हुई थी। सबसे आगे नारायण था और उसके हाथ में एक रिवॉल्वर चमक रही थी, जिसका लक्ष्य अगर बीच में द्वार न होता तो सुनील के पेट की ओर था। सुनील एकदम दीवार से पीछे हट गया और फिर जोर से चिल्लाया, अभी खोलता हूँ, जरा कपड़े पहन लूं। सुनील को भय था कि कहीं देर होती देखकर वे लोग द्वार ही न तोड़ दें। उसने बिजली की फुर्ती से नाइट सूट उतारकर पैंट, कमीज, पुलोवर और कोट पहना, जूते पैंट की जेब में खोसे और किचन में घुस गया। किचन की खिड़की पिछली गली में पड़ती थी। गली लगभग पांच फुट चौड़ी थी। घंटी फिर बज उठी। एक मिनट, सुनील चिल्लाया। वह खिड़की की सील पकड़कर उस पर चढ़ गया। किचन की खिड़की के साथ ही लोहे का रेन पाइप था। वह बंदरों की तरह पाइप पकड़कर इमारत की छत की ओर सरकने लगा। अब घंटी के साथ साथ द्वार को खड़खड़ाने का स्वर भी सुनाई दे रहा था। द्वार तोड़ दो, उसे नारायण की चिल्लाहट सुनाई दी। और एक आदमी छत पर चला जाए, वह जरूर भागने की चेष्टा कर रहा है। तुम छत से पिछली गली पर नजर रखना, नीचे गली में एक आदमी पहले से ही नजर रख रहा है। सुनील पूरी तेजी से पाइप पर चढ़ता रहा। अनजाने में ही उससे एक अकलमंदी हो गई थी कि वह पाइप के सहारे नीचे उतरने के स्थान पर छत पर पहुंचने की चेष्टा कर रहा था। अगर उसने गली में उतरने की चेष्टा की होती तो अभी तक भून कर रख दिया होता। अंधकार के कारण वह नीचे वाले को पाइप पर चढ़ता दिखाई नहीं दिया था। वह छत पर पहुंच गया। सीढ़ियों की ओर से किसी की छत पर आने की आवाज आ रही थी। सुनील स्टार्ट लेने के लिए गली की ओर वाली छत की मुंडेर से लगभग दस कदम पीछे हटा, फिर एकदम मुंडेर की ओर भागा और उसने सामने वाली इमारत की छत पर छलांग लगा दी। सामने वाली इमारत की मुंडेर उसके हाथ में आ गई।
अगर उसकी छलांग आधा फुट भी इधर समाप्त हो गई होती तो चार मंजिली इमारत से गली की पक्की सड़क पर गिरकर उसके शरीर की धज्जियां उड़ जाती। उसी समय सुनील के फ्लैट वाली छत पर एक आदमी प्रकट हुआ। सुनील ने मुंडेर के साथ साथ नीचे की ओर जाता हुआ पाइप पकड़ लिया और नीचे उतरने लगा। ऊपर चढ़ने से नीचे उतरना आसान काम था। पाइप के साथ सुनील को जो पहली खिड़की दिखाई दी, वह उसकी सिल पर चढ़ गया। सुनील को हैरानी थी कि इतना शोर शराबा मचने के बाद भी उसकी बिल्डिंग के किसी भी निवासी के कान पर जू नहीं रेंगी थी। यहाँ तक उसके एकदम बगल वाले फ्लैट में रहने वाली प्रमिला को भी कुछ पता नहीं लगा था। शायद सर्दियों के मौसम का असर है, सुनील ने सोचा। सौभाग्य से वह खिड़की खुली थी। सुनील ने अंदर छलांग लगा दी। यह किचन की खिड़की थी। सुनील ने देखा, यह खिड़की उसके फ्लैट के एकदम पड़ती थी और उसमें से सुनील का पूरा बेडरूम और ड्राइंग रूम का काफी बड़ा भाग दिखाई दे रहा था। नारायण अपने साथियों के साथ द्वार तोड़कर अंदर घुस आया था। सुनील ने धीरे से खिड़की बंद कर दी। उसी समय उस फ्लैट में किसी के पांव की आवाज सुनाई दी, जो निरंतर तेज होती जा रही थी। कोई किचन की ओर आ रहा था। इससे पहले कि सुनील कुछ फैसला कर पाता, किचन का द्वार खुला और एक महिला प्रकट हुई। उसकी एक बाह अपने ड्रेसिंग गाउन में थी और दूसरी बाह पहनती पहनती ही वह किचन की ओर चल पड़ी थी। उसके शरीर पर ड्रेसिंग गाउन के अतिरिक्त, जो अभी पूरी तरह पहना भी नहीं गया था और कोई कपड़ा नहीं था, शायद वह सीधी बिस्तर में से निकल कर आ रही थी। क्षण भर के लिए वह विस्फारित नेत्रों से सुनील को देखती रही। फिर उसने बड़ी तेजी से अपने शरीर को ड्रेसिंग गाउन से ढका और फिर वह चिल्लाने ही वाली थी कि सुनील ने झपट कर उसका मुंह दबोच लिया। भगवान के लिए चिल्लाने की चेष्टा मत कीजिए, सुनील विनयपूर्ण स्वर से बोला, मैं चोर नहीं हूँ। वह सुनील के बंधन से निकलने के लिए हाथ पांव झटकने लगी, लेकिन सुनील की पकड़ बहुत मजबूत थी। कुछ क्षणों बाद उसने विरोध करना छोड़ दिया। आप चिल्लाएंगी तो नहीं? सुनील ने उसके शरीर को शिथिल होते देखकर पूछा। उसने नकारात्मक ढंग से सिर हिला दिया। सुनील ने उसे छोड़ दिया। उसकी सांस धौंकने की तरह चल रही थी। जोर आजमाइश करने के लिए मैं ही मिली थी, हांफते हुए वह बोली, मुझे अफसोस है। सुनील विनय की मूर्ति बनता हुआ बोला, आखिर यह तमाशा क्या है? चोर तो तुम लगते नहीं हो, सूरत से तो अच्छे खासे शरीफ और पढ़े लिखे इंसान लग रहे हो। आपने बिल्कुल ठीक पहचाना है, मैं शरीफ हूँ और पढ़ा लिखा भी, लेकिन मेरी किचन में कहाँ से टपक पड़े हो?
मैं सामने वाली बिल्डिंग में रहता हूँ, सुनील बोला। लेकिन सुबह सुबह यहाँ कैसे आ पहुँचे? छत कूद कर। क्या? वह हैरानी से बोली। देखिए, सुनील वातावरण के तनाव को कम करने के अभिप्राय से बोला। डार्विन ने कहा है कि इंसान के पूर्वज बंदर थे। अपने पूर्वजों का थोड़ा बहुत प्रभाव तो आज भी इंसान में परिलक्षित होना ही चाहिए। महिला के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट फूट पड़ी। लेकिन डार्विन की थ्योरी को सिद्ध करने की जरूरत क्यों आ पड़ी थी? उसने पूछा। दरअसल बात यह हुई कि पिछली रात को मैं अपनी एक परिचित महिला को डिनर के लिए अपने फ्लैट पर ले आया था। रात को बहुत देर हो गई, सर्दी भी बहुत बढ़ गई थी और उसे नगर के एकदम दूसरे सिरे पर जाना था, इसलिए मैंने उसे रात को वहीं सो रहने के लिए तैयार कर लिया। आप यकीन कीजिए, मैंने किसी गलत इरादे से उसे अपने फ्लैट पर नहीं रोका था, लेकिन अभी लगभग आधा घंटा पहले बड़ी गड़बड़ हो गई। क्या हुआ? वह दिलचस्पी लेती हुई बोली। उस महिला के पति ने मेरा द्वार आ खटखटाया, साथ में वह एक फोटोग्राफर भी लाया था। मैं उस महिला के सम्मान की रक्षा के लिए खिड़की में से निकलकर भाग लिया। अब यह कहकर अपने पति को प्रभावित कर सकती है कि मैं तो एक रात के लिए उसे अपना फ्लैट उधार देकर स्वयं कहीं और सोने के लिए चला गया था। क्या मैं इस कहानी पर विश्वास कर लूं? कर ही लीजिए, सुनील क्षण भर रुककर बोला, वरना दूसरी इससे अधिक विश्वास करने योग्य कहानी सोचने में तो मेरे दिमाग के पेंच ढीले हो जाएंगे। ऑल राइट, वह बोली, अगर तुम्हारा इरादा वाकई कोई शरारत करने का नहीं है तो चुपचाप यहाँ जब तक चाहो रहो। तुम्हारी कहानी कुछ भी हो, मुझे उसमें दिलचस्पी नहीं है। मैं बेडरूम में जा रही हूँ कपड़े पहनने के लिए, मेरे पीछे पीछे मत चले आना। ओके मैडम, सुनील सिर को तनिक झुकाता हुआ बोला, and thank you very much. No madam business, वह बोली, call me miss, miss, miss Sonia, right miss Sonia, thanks again. Sonia kitchen से बाहर चली आई। सुनील ने जरा सी खिड़की खोलकर बाहर झांका। भोर का हल्का सा प्रकाश फैलने लगा था। सुनील के फ्लैट वाली इमारत की छत पर अब भी एक आदमी अपने ओवरकोट की जेब में हाथ डाले घूम रहा था। सुनील ने नीचे झांका। गली में भी उसे एक आदमी दिखाई दिया, लेकिन साथ ही उसे एक और चीज दिखाई दी। सोनिया के फ्लैट तक टेलीफोन के तार आ रहे थे। एक विचार बिजली की तरह सुनील के दिमाग में कौंध गया, कहीं यह औरत कपड़े बदलने के बहाने बेडरूम में जाकर पुलिस को तो फोन नहीं कर रही। सुनील किचन में से निकलकर बेडरूम की ओर लपका। उसने बेडरूम के द्वार के साथ अपने कान लगा दिए। भीतर से टेलीफोन के डायल से निकलने वाली विशेष प्रकार की कड़कड़ की आवाज आ रही थी। सुनील ने एक झटके से द्वार खोला, लेकिन सुनील आगे न बढ़ सका। कमरे में दो पलंग बिछे हुए थे।
उनके बीच में एक छोटी सी तिपाई थी जिस पर टेलीफोन रखा था। सोनिया दोनों पलंगों के बीच के स्थान में खड़ी टेलीफोन का टायल घुमा रही थी। सुनील को आगे बढ़ने से जो चीज रोक रही थी वह थी सोनिया के दाएं हाथ में थमी एक छोटी सी रिवॉल्वर, जिसकी नाल का रुख सुनील की छाती की ओर था। वहीं खड़े रहो, वह बर्फ जैसे ठंडे स्वर में बोली। अगर एक कदम भी आगे बढ़े तो मैं यह परखने के लिए मजबूर हो जाऊंगी कि वह छोटा सा खिलौना इंसान की खोपड़ी में कितनी बड़ी खिड़की बना सकता है। लेकिन मेरी बात सुनो, सुनील बोला, चुपचाप वहीं खड़े रहो। वह फिर नंबर डायल करने लगी। उसे एक ही बार में टेलीफोन के डायल और सुनील दोनों पर नजर रखने में बड़ी कठिनाई का आभास हो रहा था। सुनील उसकी एक एक गतिविधि को लक्ष्य कर रहा था। नंबर मिला चुकने के बाद उसने रिसीवर और अच्छी तरह कान से दबा लिया। फिर उसके चेहरे पर झुंझलाहट के भाव छा गए। शायद उसे बिजी टोन मिल रही थी। उसने फिर से डायल टोन प्राप्त करने के लिए प्लंजर को दबाया और दोबारा नंबर डायल करने लगी, लेकिन इस बार उसका ध्यान डायल करने की ओर अधिक था। सुनील चुपचाप किसी असतर्क क्षण की प्रतीक्षा करता रहा। आखिरी नंबर डायल कर चुकने के बाद क्षण भर के लिए उसका ध्यान सुनील की ओर से पूरी तरह हट गया। सुनील ने एकदम अपने स्थान से छलांग मारी। वह एक पलंग पर औंधे जा पड़ा। सोनिया के ट्रिगर दबा सकने से पहले ही उनका रिवॉल्वर वाला हाथ सुनील की पकड़ में आ चुका था। सोनिया कुछ क्षण अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करती रही, फिर उसमें सफलता न मिलती देखकर उसने टेलीफोन का रिसीवर सुनील के सिर में दे मारा। सुनील दर्द से बिलबिला उठा, क्योंकि रिसीवर की चोट बिल्कुल उसी स्थान पर पड़ी थी जहां ज्यूल बॉक्स में खाई चोट के कारण उसका सिर पहले ही फटा हुआ था। लेकिन सोनिया का हाथ उसके हाथ से नहीं छूटा। उसने सोनिया की बांह को एक जोर का झटका देकर अपनी ओर खींचा। सोनिया के हाथ से रिसीवर छूट गया और वह धड़ाम से सुनील की बगल में पलंग पर आ गिरी, लेकिन रिवॉल्वर अब भी उसके हाथ में था। सुनील ने सोनिया का शरीर अपने शरीर से दबा लिया और उसके हाथ से रिवॉल्वर को छीनने की चेष्टा करने लगा। विरोध में सोनिया के बाएं हाथ के लंबे लंबे नाखूनों ने सुनील का मुंह खरोंच डाला। दोनों के शरीर एक दूसरे से लिपटे हुए उलटकर पलंग के नीचे फर्श पर आ गिरे। सुनील ने अपने शरीर का सारा भार सोनिया पर डाल दिया। उसका रिवॉल्वर वाला हाथ अब भी सुनील की पकड़ में था। सोनिया का ड्रेसिंग गाउन खुल गया और वह उसके शरीर के नीचे दबी निसहाय भाव से अपने सिर को दाएं बाएं झटक रही थी। वह सुनील के बालों को पकड़ने की चेष्टा कर रही थी, लेकिन वे किसी तरह उसके हाथ में नहीं आ पा रहे थे। फिर एक बार सोनिया की गरम गरम सांस फुफकार की तरह सुनील के कान में पड़ी और सोनिया ने पूरे जोर से अपने दांत सुनील की गर्दन में धंसा दिए। सुनील दर्द से बिलबिला उठा। क्रोध से उसका चेहरा लाल हो गया।
अभी तक वह सोनिया को केवल अपने अधिकार में लाने की चेष्टा कर रहा था ताकि वह उसके हाथ से रिवॉल्वर छीन सके। उसने उसे चोट पहुंचाने की चेष्टा नहीं की थी, लेकिन अब उसने सोनिया की रिवॉल्वर वाली बांह पकड़ी और तीन चार बार पूरी शक्ति से पलंग के पाए के साथ दे मारी। रिवॉल्वर सोनिया के हाथ से छिटक कर दूर जा गिरी। उसी समय उनके सिर पर एक आदमी की आवाज गूंज उठी, हेलो। सुनील ने झटके से सिर ऊपर उठाया। टेलीफोन का रिसीवर टेलीफोन की लंबी तार के सहारे झूल रहा था। आवाज टेलीफोन से आ रही थी। हेलो हेलो, एक तेज आवाज फिर गूंज आई। उसी समय सोनिया बोल पड़ी, मिस्टर रामपाल यहाँ। बाकी शब्द सोनिया के मुंह में ही रह गए। सुनील की हथेली फौलाद की तरह उसके मुंह पर जम गई। हेलो, टेलीफोन में से आवाज आई। माइक का कोई एक्शन नोट किया है क्या तुमने? हेलो। सोनिया के मुंह से एक घुटी सी आवाज निकल गई। हेलो, मुझे तुम्हारी आवाज सुनाई नहीं दे रही है। टेलीफोन बंद करके फिर डायल करो, शायद फोन में कोई गड़बड़ है। दूसरी ओर से कनेक्शन कट जाने से कट की हल्की सी आवाज आई। सुनील ने चैन की सांस ली। उसने सोनिया के मुंह पर से हाथ हटा लिया। जहां सुनील की उंगलियां जमी थी, वहां सोनिया के चेहरे पर लाल लाल रेखाएं उभर आई थी। उठने दो मुझे, वह कराह कर बोली। सुनील को अब ख्याल आया कि सोनिया का शरीर अब भी उसके नीचे दबा हुआ था। उसने हाथ बढ़ाकर सोनिया की रिवॉल्वर उठा ली और फिर सोनिया के शरीर के ऊपर से उठ खड़ा हुआ। सोनिया भी अपने गाउन से अपने शरीर को ढकने का असफल प्रयत्न करती हुई उठ खड़ी हुई। वह पलंग के एक किनारे पर बैठ गई और लंबी लंबी सांसें भरने लगी। सुनील ने एक स्टूल खींचा और उसके सामने बैठ गया। रिवॉल्वर उसने अपनी गोद में रख लिया। अब शुरू हो जाओ। कुछ क्षण बाद सुनील कर्कश आवाज में सोनिया से बोला, क्या मतलब? रामपाल कौन है? सोनिया चुप रही। यहाँ तुम माइक के कौन से एक्शन नोट करने के लिए कह रही हो? सोनिया फिर भी चुप रही। माइक से तुम्हारा क्या संबंध है? सोनिया ने भरपूर नजर सुनील पर डाली और फिर नेत्र झुका लिए। सोनिया, सुनील कड़े स्वर से बोला, अभी तुमने इस रिवॉल्वर की यह करामात देखने की इच्छा प्रकट की थी कि यह इंसान की खोपड़ी में कितनी बड़ी खिड़की बना सकती है। कहो तो तुम्हारे माथे में सुराख पैदा करके दिखाऊं? सुनील, सोनिया धीरे से बोली, मौत तो मेरी निश्चित हो गई है, लेकिन तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर ना देकर तो मैं शायद तुम्हारे हाथों बच जाऊं, लेकिन तुम्हें कुछ बताकर मैं उन लोगों के हाथों से नहीं बच सकूंगी जिनके लिए मैं काम कर रही हूँ। तुम मेरा नाम कैसे जानती हो?
नाम ही नहीं, मैं तुम्हारे विषय में सब कुछ जानती हूँ। कैसे? सोनिया चुप रही। तुम यहाँ कब से रह रही हो? पिछले तीन दिनों से। क्यों? तुम पर नजर रखने के लिए। किसके आदेश पर? सोनिया ने फिर कोई उत्तर नहीं दिया। सुनील कई क्षण विचारपूर्ण मुद्रा बनाए चुपचाप बैठा रहा। फिर उसने मन ही मन एक निश्चय किया और सोनिया से बोला, उठो। क्यों? तुम्हें बाथरूम में बंद करूंगा। क्यों? मैं नहीं चाहता कि मेरे इस इमारत से निकलते ही तुम फिर पुलिस को या अपने रामपाल को फोन करना आरंभ कर दो। सोनिया उठ खड़ी हुई। सुनील ने उसे ले जाकर बाथरूम में बंद कराया। अगर चिल्लाई तो गोली मार दूंगा। द्वार बंद करते समय उसने सोनिया को चेतावनी दी। सुनील ने किचन की खिड़की से बाहर झांका। उसकी हत्या करने के लिए आए हुए लोग शायद विदा हो चुके थे। कहीं नारायण का कोई साथी दिखाई नहीं दे रहा था। वह वापस बेडरूम में लौट आया। उसने टेलीफोन का रिसीवर उठाया और यूथ क्लब के नंबर डायल कर दिए, क्योंकि यूथ क्लब की टेलीफोन ऑपरेटर दस बजे से पहले नहीं आती थी, इसलिए उसे रमाकांत की डायरेक्ट लाइन मिल गई। हेलो, दूसरी ओर से रमाकांत का नींद में डूबा हुआ स्वर सुनाई दिया। रमाकांत, मैं सुनील हूँ, सुनील बोला। हत, तुम्हारा सत्यानाश मारा जाए, रमाकांत भन्नाया। साले, किसी शरीफ आदमी को सोने भी नहीं दोगे कि नहीं? रमाकांत, सुनील कठोर स्वर में बोला, मजाक का समय नहीं है, गौर से मेरी बात सुनो। दूसरी ओर से कई क्षण कोई आवाज नहीं आई। फिर रमाकांत का गंभीर स्वर सुनाई दिया, कहो। बैंक स्ट्रीट में मेरी फ्लैट वाली इमारत की पिछली गली में एक मंजिली इमारत है, जिसकी तीसरी मंजिल के एक फ्लैट में सोनिया नामक एक लड़की रहती है। उसकी असाधारण लंबाई और बेहद सुंदर चेहरा उसकी पहचान के लिए काफी है। अब से ठीक आधे घंटे बाद वह अपने फ्लैट से निकलेगी और रामपाल नाम के किसी व्यक्ति से संबंध स्थापित करने की चेष्टा करेगी। तुम कई आदमी उसकी निगरानी के लिए भेज दो। बाद में मैं यह सुनना पसंद नहीं करूंगा कि लड़की तुम्हें डॉस दे गई। मुझे रामपाल और इस लड़की के विषय में पूरी जानकारी चाहिए, समझे? यह सब तो मैं समझ गया, लेकिन सवाल तो यह है कि अगर उसने फ्लैट से बाहर निकलने के स्थान पर फोन पर ही रामपाल से संबंध स्थापित कर लिया तो? फोन तुम्हारी और मेरी बातचीत खत्म होने के फौरन बाद ही बिगड़ जाएगा। लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि वह किसी रामपाल से संबंध स्थापित करने की चेष्टा करेगी ही? रमाकांत, सुनील गरजा। अच्छा बाबा, चिल्लाता क्यों है? सब हो जाएगा। तुम्हारे आदमी कितनी देर तक यहाँ पहुंच जाएंगे? अधिक से अधिक पंद्रह मिनट में। ओके, कहकर सुनील ने लाइन काट दी। फिर सुनील ने टेलीफोन के रिसीवर का एयरपीस खोलना शुरू कर दिया।
एयरपीस अलग करके उसने भीतर से डायफ्राम निकाल दिया। डायफ्राम उसने अपनी कोट की जेब में डाला और एयरपीस को दोबारा रिसीवर पर फिट कर दिया। अब टेलीफोन बेकार हो चुका था और किसी साधारण व्यक्ति को यह पता भी नहीं लग सकता था कि टेलीफोन में क्या खराबी आ गई है। सुनील ने एक सिगरेट सुलगा लिया और फ्लैट में चहलकदमी करने लगा। उसे यह देखकर बड़ी हैरानी हुई कि बेडरूम के एक कोने में एक मूवी कैमरा रखा था। लगभग पंद्रह मिनट बाद उसने खिड़की में से नीचे गली में झांका। नीचे जौहरी, दिनकर और राकेश आम लोगों की तरह टहल रहे थे, लेकिन उसका सारा ध्यान सोनिया के फ्लैट पर था। सुनील संतुष्ट होकर खिड़की से हट गया। वह वापस बाथरूम के द्वार पर लौट आया। उसने दरवाजे की चिटकनी को धीरे से इतना खोल दिया कि अगर भीतर से दरवाजे को दो तीन धक्के भी पड़े तो चिटकनी खुल जाए। मैं जा रहा हूं सोनिया, सुनील ऊंचे स्वर में बोला, लेकिन विश्वास रखो दोबारा लौटकर जरूर आऊंगा। गो टू हेल, भीतर से सोनिया की दबी हुई आवाज आई। सुनील चुप रहा। वह फ्लैट से बाहर निकल आया और इमारत की सीढ़ियां उतरने लगा। सोनिया की रिवॉल्वर अब उसके कोट की जेब में थी। सुनील ब्लास्ट के दफ्तर की इमारत से दो तीन ब्लॉक दूर ही टैक्सी से उतर गया। वह बड़ी सावधानी से इमारत के पिछले दरवाजे से दफ्तर में घुसा। उसे भय था कि सामने की ओर माइक का कोई आदमी रिवॉल्वर जेब में रखे उसकी प्रतीक्षा न कर रहा हो। दफ्तर में पहुंचते ही उसे मलिक साहब ने बुला लिया। सुनील मलिक साहब के दफ्तर में घुस गया। मलिक साहब ने एक भरपूर दृष्टि सुनील पर डाली और फिर बोले, ब्लास्ट के नाम नोटिस इशू हो गया है। किस सिलसिले में? माइक ने हम पर दो लाख रुपए का मानहानि का दावा कर दिया है। आप चिंता मत कीजिए मलिक साहब, सुनील आश्वासन भरे स्वर में बोला। माइक के विरुद्ध मैं कई सबूत इकट्ठे कर चुका हूँ। आज रात को मैं उससे मिलने के लिए जाने वाला हूँ। उसके बाद न केवल वह हमारे विरुद्ध बोलना बंद कर देगा, बल्कि जूल बॉक्स में हुई हत्या का जिम्मेदार भी ठहराया जाएगा। तुम आज रात माइक से मिलने वाले हो? जी हाँ। अपनी सुरक्षा का क्या इंतजाम किया है तुमने? यह है। और सुनील ने जेब से सोनिया वाली रिवॉल्वर निकालकर दिखा दी। सुनील, किसी गड़बड़ में मत फंस जाना, मलिक साहब चिंतित स्वर से बोले। कुछ नहीं होगा मलिक साहब। बेहतर। सुनील उन्हें अभिवादन करके बाहर निकल आया। दिन भर वह अपने केबिन में बैठा अखबार के लिए रिपोर्ट तैयार करता रहा था। उसने अपने पर हुए दोनों आक्रमणों को बड़े प्रभावशाली ढंग से शब्दों में ढाला था। अंत में उसने पुलिस की भी खूब खबर ली थी, जो एक नागरिक के जीवन सुरक्षा के विषय में कुछ भी नहीं कर रही थी। गुंडे लोगों के घरों के दरवाजे बलपूर्वक तोड़कर भीतर घुस जाते हैं और पुलिस को पता भी नहीं लगता।
शाम को अंधेरा हो जाने के बाद रमाकांत का फोन आया। सुनील, रमाकांत बोला, मेरे आदमियों ने सोनिया का पीछा किया था। फिर वह अपने फ्लैट से सीधी ज्यूल बॉक्स में गई थी। ज्यूल बॉक्स में? सुनील हैरान होकर बोला। हाँ, और रामपाल नाम के जिस आदमी के साथ उसने संपर्क स्थापित किया था वह माइक का पार्टनर है। अधिक तो हमें कुछ मालूम नहीं हो सका है, लेकिन इतना जरूर पता लगा है कि रामपाल माइक के विरुद्ध कोई षड्यंत्र रच रहा है, जिसका एक मोहरा वह लड़की सोनिया भी है। और कुछ? और यह कि दिनकर ने बड़ा साहस करके रामपाल की एक फोटो खींच ली थी, वह मैं तुम्हारे पास भेज रहा हूँ। इससे तुम्हें रामपाल की पहचान हो जाएगी। वैसे सोनिया और रामपाल दोनों पर नज़र रखी जा रही है। कोई और बात होगी तो तुम्हें सूचित कर देंगे। रामपाल रहता कहाँ है? सुनील ने पूछा। रामपाल और माइक दोनों एक ही कोठी में रहते हैं। हरनबी रोड पर चौबीस नंबर कोठी है। ओके, कोई नई बात हो तो फौरन बताना मुझे। बेहतर। सुनील ने फोन रख दिया। लगभग आधे घंटे बाद रमाकांत का आदमी सुनील को रामपाल की तस्वीर दे गया। तस्वीर बड़ी साफ सुथरी खिंची थी। सुनील कई क्षण उसे गौर से देखता रहा, यहाँ तक कि रामपाल की सूरत भली प्रकार उसके मस्तिष्क में बैठ गई। अब वह उसे कहीं भी देखकर पहचान सकता था। सुनील ने उसकी तस्वीर मेज की दराज में फेंकी और ब्लास्ट के दफ्तर से बाहर निकल आया। रात हो गई थी। सड़कें कृत्रिम प्रकाश से जगमगा रही थी। सुनील कई क्षण विचारों में डूबा हुआ सड़क पर चलता रहा। सड़क पर एक पब्लिक टेलीफोन बूथ देखकर वह रुक गया। वह बूथ में घुस गया। उसने डायरेक्टरी में माइक की कोठी का नंबर देखा और फिर वह नंबर डायल कर दिया। हेलो, दूसरी ओर से एक स्त्री का स्वर सुनाई दिया। Mike there? Sunil ने प्रभावपूर्ण स्वर में पूछा। जरा होल्ड कीजिए, वह स्त्री बोली और फिर उसका ऊंचा स्वर सुनील के कानों में गूंज गया। रामपाल, कोई माइक को पूछ रहा है। शायद वह स्त्री अपने टेलीफोन का माउथ पीस ढकना भूल गई थी। उससे पूछो कौन है वह। एक मध्यम सा पुरुष स्वर सुनाई दिया। हेलो, स्त्री सुनील से बोली। May I know who is speaking? Inspector Prabhudayal, Sunil ने संतुलित स्वर से कहा। इंस्पेक्टर प्रभुदयाल है, स्त्री किसी से बात कर रही थी। क्या? एक आश्चर्य से भरा स्वर सुनाई दिया। जरा फोन मुझे दो। हेलो इंस्पेक्टर, फोन से एक पुरुष स्वर सुनाई दिया। आप माइक से बात करना चाहते हैं? हाँ, सुनील ने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। आप जरा होल्ड रखिए, मैं माइक को अभी बुलाता हूँ। दरअसल आज कोठी पर एक पार्टी हो रही है। माइक मेहमानों में ही कहीं उलझा हुआ है। मैंने नौकर को भेजा है उसे बुलाकर लाने के लिए।
ऑल राइट, सुनील बोला। सुनील को टेलीफोन कान में लगाकर खड़े हुए दो मिनट हो गए। टेलीफोन बूथ के बाहर एक आदमी प्रतीक्षा कर रहा था ताकि सुनील बूथ में से निकले और वह फोन कर सके। हेलो, सुनील माउथ पीस के पास मुंह ले जाकर बोला। अभी कितनी देर और? बस साहब, माइक आ ही रहा है। एक आधारहीन संदेह सुनील के दिमाग में घूमने लगा। उसने एक मिनट और इंतजार किया। फिर उसने अपने सिर को एक झटका दिया और रिसीवर को धीरे से हुक पर रख दिया। वह बूथ से बाहर निकल आया। अपनी बारी की प्रतीक्षा में खड़ा युवक जल्दी से बूथ में घुस गया और रिसीवर उठाकर नंबर डायल करने लगा। सुनील अभी बूथ से दस कदम दूर ही गया था कि उसे सामने सड़क की ओर से एक कार आकर ब्रेकों की भयानक चरचराहट के साथ रुक गई। कार की पिछली सीट में से तीन आदमी झपटते हुए बाहर निकले। उनमें से दो टेलीफोन बूथ के आसपास खड़े हो गए और तीसरे ने एक झटके से बूथ का दरवाजा खोल दिया। उसने बाएं हाथ से भीतर टेलीफोन करते हुए युवक के कोट का कॉलर पकड़ा और दाएं हाथ का एक वजनी घूसा युवक के पेट में दे मारा। चेहरे पर आश्चर्य और दर्द के भाव लिए हुए युवक लड़खड़ाया, लेकिन बूथ में सीमित स्थान होने के कारण फर्श पर लुढ़कने के स्थान पर दीवार से टकराकर रह गया। उस आदमी के सात आठ घूंसे लगातार युवक के शरीर के विभिन्न भागों पर पड़े। अंत में युवक का शरीर एक बार लहराया और वह उस आदमी की बाहों में ढेर हो गया। बाहर खड़े दोनों आदमियों ने युवक की बगलों में हाथ डालकर उसे सहारा दिया और उसे ले जाकर कार में डाल दिया। पलक झपकते ही वे सब कार में सवार हो गए और कार दृष्टि से ओझल हो गई। सुनील की रीढ़ की हड्डी में एक ठंडक की लहर दौड़ गई थी। सर्दियों में भी उसके चेहरे पर हल्की हल्की पसीने की बूंदें चुहचुहा आई थी। भले बचे, वह शांति की एक दीर्घ निश्वास लेकर बड़बड़ाया। प्रत्यक्ष था कि वह युवक सुनील के धोखे में मारा गया था। अगर सुनील आधा मिनट भी और टेलीफोन बूथ में रह जाता तो उसके शरीर में एक बार फिर झुरझुरी दौड़ गई। उसे अब समझ आया कि वे लोग उसे टेलीफोन में क्यों उलझाए रखना चाहते थे, लेकिन जो बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी वह यह थी कि उन्हें संदेह कैसे हुआ कि वह इंस्पेक्टर प्रभुदयाल नहीं कोई और बोल रहा है। सुनील ने एक टैक्सी ली और हरनबी रोड पर 24 नंबर कोठी के सामने पहुंच गया। कोठी का लॉन बिजली के प्रकाश में जगमगा रहा था। खूब चहल पहल थी। लगता था कि पार्टी को जैसे अभी अभी अधिक समय नहीं हुआ था। द्वार पर एक गोरखा चौकीदार खड़ा था। सुनील ने अपनी जेब से लकी स्ट्राइक पैकेट निकाला। उसने उसमें से एक सिगरेट निकालकर सुलगाई और उसके लंबे कश लेता हुआ बड़ी लापरवाही से भीतर घुस गया।
चौकीदार ने एक बार संदिग्ध दृष्टि से उसे देखा और फिर बोला, बड़ी देर से आए आप साहब? हाँ, वह बोला, रास्ते में गाड़ी खराब हो गई थी। सुनील आगे बढ़ गया। चौकीदार ने उसे भी कोई निमंत्रित मेहमान समझा था। सुनील लॉन की भीड़ भाड़ में मिल गया। किसी ने उसकी ओर ध्यान नहीं दिया। विस्की सर्व हो रही थी। सब शराब पीने में मगन थे। सुनील ने भी एक वेटर को रोककर स्कॉच का एक पैग ले लिया और लॉन की भीड़ में घूमने लगा। माइक और रामपाल में से कोई वहां नहीं था। माइक कहाँ है? उसने एक वेटर को रोककर पूछा। अभी तो यहीं थे साहब, वेटर आदरपूर्ण स्वर में बोला। शायद कोठी के भीतर हों। और रामपाल? वे भी भीतर ही होंगे साहब। सुनील लॉन में से निकलकर बड़ी लापरवाही से कोठी के मुख्य द्वार की तरफ बढ़ गया। सीढ़ियों में दो आदमी बैठे शराब पी रहे थे। उनके बीच में स्कॉच की एक बोतल रखी थी। शायद उन्हें भीड़ भाड़ पसंद नहीं थी। उनमें से एक इंस्पेक्टर प्रभुदयाल था, जो इस समय पुलिस यूनिफॉर्म के स्थान पर एक शानदार सूट पहने हुए था। सुनील एकदम पीछे हट गया। प्रभुदयाल की नजर उस पर नहीं पड़ी थी। सुनील को अब समझ आया कि टेलीफोन बूथ में उसकी उपस्थिति कैसे प्रकट हुई थी। उसने स्वयं को इंस्पेक्टर प्रभुदयाल बताया था, जबकि इंस्पेक्टर प्रभुदयाल पहले ही उनकी नजरों के सामने कोठी में मौजूद था। सुनील कोठी का पूरा चक्कर काटकर पिछवाड़े की ओर पहुंच गया। पिछवाड़े में एक कमरे की खिड़की खुली थी। सुनील ने एक बार अपने आसपास देखा और फिर वह उस खिड़की पर चढ़कर भीतर कूद गया। यह एक छोटा सा कमरा था जो शायद साधारणतः प्रयोग में नहीं लाया जाता। खिड़की वाली दीवार को छोड़ बाकी तीनों दीवारों में एक दरवाजा था। सामने का द्वार खुला था, लेकिन अगल बगल के द्वार बंद थे। सुनील कुछ क्षण वहीं खड़ा कोठी के विस्तार का नक्शा अपने दिमाग में बैठाने की चेष्टा करता रहा। उसी समय दाईं ओर का द्वार धीरे धीरे खुलने लगा। सुनील ने आसपास देखा, छिपने का कोई स्थान नहीं था। उसका दायां हाथ अनजाने में ही कोट की जेब में सरक गया, जिसमें सोनिया की रिवॉल्वर पड़ी थी। उसकी उंगलियां रिवॉल्वर की मुठ पर कस गई। उस द्वार में से कमरे में एक घबराई हुई स्त्री प्रविष्ट हुई। उसका सारा ध्यान अपने ब्लाउज के भीतर कुछ छिपाने में लगा हुआ था। सुनील को देखते ही वह चिहुक कर खड़ी हो गई। उसका हाथ बिजली किसी तेजी से ब्लाउज में से बाहर निकल आया। उसने बड़ी फुर्ती से साड़ी के पल्ले को ब्लाउज के इर्द गिर्द लपेटा और अपने को संतुलित किया। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? माइक को तलाश कर रहा हूँ, सुनील सतर्क स्वर में बोला। एक जरूरी काम था, इसलिए पार्टी को बीच में ही छोड़कर जाना चाहता हूँ। सोचा माइक से विदा ले लूं। बाहर किसी ने बताया माइक भीतर है, इसलिए यहाँ चला आया। ओह, स्त्री के मुंह से शांति की एक गहन निश्वास निकल गई। आप? सुनील ने शिष्ट स्वर से पूछा। मैं माइक की पत्नी हूँ, कैरोल, वह शालीनता से बोली। और आप? मैं अल्फा बीटा गामा हूँ, सुनील बोला। जी? कैरोल आश्चर्य से आंखें फैलाकर बोली।
जी, दरअसल बात यह है कि मैं मैथमेटिक्स का प्रोफेसर हूँ। मेरे विद्यार्थी मुझे अल्फा बीटा गामा कहते हैं और यह नाम इतना मशहूर हो गया है कि मैं अपना असली नाम भूल गया हूँ। Okay professor alpha beta gamma, Carol यूं बोली जैसे वार्तालाप समाप्त करना चाहती हो। सी यू। सुनील तो स्वयं जल्दी से जल्दी उससे पीछा छुड़ाना चाहता था, इसलिए वह जल्दी से बोला, ओके मैडम, thank you. बस इतना और बता दीजिए कि इस समय माइक कहाँ है? इस कमरे में। कैरोल उस कमरे की ओर संकेत करती हुई बोली जिसमें से वह अभी निकल कर आई थी। शराब के नशे में धुत पड़ा है। मैं जरा मिल लूं? क्यों नहीं, शौक से। सुनील उस कमरे में घुस गया। उस कमरे में घुसते ही उसकी सांस सूख गई। वह उल्टे पांव द्वार की ओर पलटा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। कैरोल ने अत्यधिक तेजी से द्वार को बाहर से बंद कर दिया था। सुनील की निगाहें फिर कमरे के फर्श पर जम गई। फर्श पर पीठ के बल माइक का मृत शरीर पड़ा था। उसकी छाती में बाईं ओर गोली का सुराग था जिसमें से खून अभी भी रिस रहा था, जिससे वह प्रकट होता था कि माइक की हत्या हुए अधिक समय नहीं हुआ था। लाश के पास एक बारह कैलिबर की रिवॉल्वर पड़ी थी जो शक्ल सूरत में सुनील की जेब में रखी रिवॉल्वर जैसी ही थी। रिवॉल्वर की मुठ में आर पार एक छोटा सा सुराग था। कमरे में एक और द्वार था। सुनील ने उसे खोलने की कोशिश की, लेकिन वह भी बाहर से बंद था। दुर्भाग्य से उस कमरे की खिड़की में लोहे की सलाखें लगी थी। खिड़की के ऊपर एक रोशनदान था जिसमें से निकला तो जा सकता था, लेकिन उस तक पहुंचना सेकंडों का काम नहीं था। सुनील स्वयं को एक चूहेदान में फंस गया महसूस कर रहा था। सुनील कुछ क्षण तक सोचता रहा, फिर उसने दोनों दरवाजों के भीतर से चिटकनी लगा दी ताकि कोई एकदम कमरे में न जा सके। कमरे के एक कोने में स्टील की अलमारी रखी थी। सुनील उसे सरकाकर रोशनदान के नीचे लाने की चेष्टा करने लगा। अलमारी बेहद भारी थी और सुनील के पूरा जोश लगाने के बावजूद भी एक समय में एक दो इंच से अधिक नहीं सरक रही थी। अलमारी को घसीट कर रोशनदान के नीचे लाने में उसकी सांस धौंकने की तरह चलने लगी थी और वह अच्छी खासी सर्दी के बावजूद भी पसीने से तर हो गया था। उसी समय बाहर से द्वार खटखटाया जाने लगा। वह भीतर है, कैरोल कह रही थी। उसने शायद माइक को गोली मार दी है। गोली चलने की आवाज सुनी थी। सुनील पूरी शक्ति से अलमारी पर चढ़ने की चेष्टा करने लगा, लेकिन हाथों में आए पसीने के कारण हर बार उस छह फुट लंबी अलमारी के सिरे उसके हाथ से खिसक जाते थे। द्वार बस सतूर खड़खड़ाया जा रहा था।
उसके पास रिवॉल्वर है। कैरोल का भयभीत स्वर सुनाई दिया। कहीं फिर वह गोली न चला दे। रामपाल, एक भारी स्वर सुनाई दिया। माइक ने पार्टी में एक इंस्पेक्टर को भी बुलाया था, तुम उसे क्यों नहीं बुलाते? वह पता नहीं कहाँ है। रामपाल के नाम से संबोधित किए जाने वाला आदमी बोला। असली पुलिस वाला जान जरूरत पड़ी तो खिसक गया कहीं। तो फिर हम ही कुछ करें? कोई बोला। क्या करें? रामपाल का स्वर सुनाई दिया। किसी आदमी को पुलिस स्टेशन फोन करने के लिए कहो। कह दिया है, लेकिन पुलिस के आने तक क्या हत्यारा भीतर बैठा रहेगा? द्वार तोड़ दो। भारी आवाज वाला जोश भरे स्वर से बोला। जो होगा देखा जाएगा। दरवाजे पर भरपूर चोटें पड़ने लगी। सुनील ने पूरा जोर लगाकर रोशनदान के बीचों बीच लगा लोहे का सींचा उड़ा दिया। किसी को पिछवाड़े की ओर भी भेज दो, कोई जरूरत नहीं है। कैरोल का स्वर सुनाई दिया। खिड़की में सींचे लगे हुए हैं, वह ऊपर से नहीं भाग सकता। जिस समय द्वार टूट कर गिरा, सुनील अपना शरीर रोशनदान में से बाहर निकाल चुका था। वह रहा, कोई चिल्लाया। सुनील ने रोशनदान में से लॉन में छलांग लगा दी। पकड़ो पकड़ो! उसके पीछे कई आदमी एक साथ चिल्ला रहे थे। लॉन में एक और एक मोटरसाइकिल खड़ी थी। सुनील ने जल्दी से उसे स्टैंड से उतारा और उसे किक मार दी। मोटरसाइकिल में ताला नहीं लगा हुआ था। सुनील मोटरसाइकिल पर तीर की तरह कोठी से बाहर की ओर लपका। कोठी के गेट पर एक छोटा सा केबिन था जिसमें गोरखा चौकीदार बैठा था। क्या हो गया साहब? वह मोटरसाइकिल आती देखकर चिल्लाया। हत्या! सुनील चिल्लाया। पुलिस को बुलाने जा रहा हूँ। चौकीदार हक्का बक्का सा अंधकार में विलीन होती हुई मोटरसाइकिल की बैकलाइट को देखता रहा। रास्ते में फ्लाइंग स्क्वाड की एक जीप सर्र से उसकी बगल में से निकल गई। सुनील ने मोटरसाइकिल एक अंधेरी सड़क पर फेंक दी। कुछ ही दूर चलने पर उसे एक टैक्सी मिल गई। वह रेलवे स्टेशन पहुंच गया। सुनील ने घड़ी देखी, बारह बज गए थे। सुनील एक पब्लिक टेलीफोन बूथ में घुस गया। उसने रमाकांत को फोन किया। कितनी ही देर घंटी बजती रहने के बाद रमाकांत ने रिसीवर उठाया। शायद वह नींद से जगा था। हेलो, उसका चिड़चिड़ा स्वर सुनाई दिया। रमाकांत, सुनील बोला, मैं सुनील हूँ। यार, तुम किसी को चैन से मरने भी दोगे या नहीं? रमाकांत भन्नाया। तुम्हें हमेशा ऐसा ही समय मिलता है टेलीफोन करने के लिए। रमाकांत, किसी शरीफ आदमी को चैन से सोने भी तो नहीं देते। अबे सुन तो सही, मैं तो कल अपना बोरिया बिस्तर यूथ क्लब से उठा रहा हूँ। मैं बैंक स्ट्रीट से कम से कम बीस किलोमीटर दूर कोई फ्लैट लूंगा और वहां का एड्रेस और टेलीफोन नंबर तुम्हारे बाप को भी पता नहीं लगने दूंगा। रमाकांत मर गया। रमाकांत। सुनील ने उखड़कर टेलीफोन बंद कर दिया। पांच मिनट बाद उसने फिर रमाकांत का नंबर मिलाया। इस बार रमाकांत ने टेलीफोन फौरन ही उठा लिया। यह क्या हरकत थी? रमाकांत बोला। इस बार उसके स्वर में नींद की अलसाहट नहीं थी। कौन सी? टेलीफोन क्यों बंद कर दिया था तुमने?
तुम्हारे लेक्चर से भी छुटकारा पाना था या नहीं? लेक्चर तो हो लिया, अब कहो क्या बात थी। साली नींद तो आंखों से उड़ ही गई है। यह तो बहुत ही अच्छा हुआ। मतलब की बात करो। ऑल राइट, सुनील एकदम बदले स्वर से बोला। रमाकांत, अपने कम से कम आधी दर्जन आदमी हरनबी रोड पर 24 नंबर कोठी पर फौरन भेज दो। बेहतर, रमाकांत झोंक में बोला। और कहाँ? सुनील के दोबारा बोलने से पहले ही उसका चौंका हुआ स्वर सुनाई दिया। हरनबी रोड, कोठी नंबर 24, सुनील बोला। यह तो माइक की कोठी का पता है, रमाकांत बोला। राइट, क्या हो गया है वहां? रमाकांत, सुनील व्यस्त स्वर में बोला, एक ही बार में सारी बात सुन लो। वहां माइक की हत्या हो गई है। हत्या के समय मैं वहीं था। माइक की पत्नी कैरोल ने मुझे फंसाने की चेष्टा की थी। उसने मुझे उस कमरे में बंद कर दिया था जिसमें माइक की लाश पड़ी थी। मैं किसी प्रकार वहां से भागने में सफल हो गया था, लेकिन मुझे संदेह है कि कई लोगों की नज़र मुझ पर पड़ी थी। इस सिलसिले में मेरे फंस जाने की पूरी संभावना है। पुलिस घटनास्थल पर पहुंच चुकी है। प्रभु दयाल भी वहां है, लेकिन ड्यूटी पर नहीं है। लेकिन फिर भी तफ्तीश में वह अपनी टांग तो अड़ाएगा ही, और अगर उसे यह पता लग गया कि मैं तफ्तीश में कहीं फिट होता हूँ तो वह मुझे फांसी बिना छोड़ेगा नहीं। कोठी में मेहमानों की बहुत भीड़ है। तुम अपने आदमियों से कहो कि वे जाकर मेहमानों में हिल मिल जाए और मेहमानों की बात को गौर से सुने। तफ्तीश के बाद पुलिस किस नतीजे पर पहुंची है यह जानना भी बहुत जरूरी है। याद रखो रमाकांत, कोई डिटेल तुम्हारे आदमियों की नज़र से बचनी नहीं चाहिए। चिंता मत कर। और कैरोल पर विशेष रूप से नज़र रखने की आवश्यकता है। मुझे इससे संबंधित एक एक तथ्य की जानकारी चाहिए। मैंने उसे उस कमरे से निकलते देखा था जिसमें बाद में माइक की लाश मिली थी। या तो हत्या उसने स्वयं की है या फिर वह हत्या के विषय में बहुत कुछ जानती है। रमाकांत, कैरोल इस केस में बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध होने वाली है। और कुछ? जो बात मैं सबसे जल्दी जानना चाहता हूँ वह यह है कि मुझे वहाँ किस किसने देखा है और वे किस हद तक मुझे दोबारा देखकर पहचान लेने का दावा करते हैं। हो जाएगा। मैं आज अपने फ्लैट पर नहीं जा रहा हूँ, मैं किसी होटल में जा रहा हूँ। कल सुबह मैं तुम्हें फिर फोन करूँगा। ओके? ओके, रमाकांत का स्वर सुनाई दिया। सुनील ने रिसीवर हुक पर पटका और बाहर निकल आया। उसके दिमाग पर चिंता का भारी बोझ था, लेकिन होठों से सीटी के स्वर फूट रहे थे। उसने अपने दोनों हाथ कोट की जेब में ठूसे और उसी प्रकार सीटी बजाता हुआ टैक्सी स्टैंड की ओर बढ़ चला। एकाएक वह चिहुक कर खड़ा हो गया। सीटी बजनी एकदम बंद हो गई और चेहरे पर बदहवासी छा गई। रिवॉल्वर जेब में से गायब था।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।